Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपने English एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 12th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है which is Kaleidoscope, उसकी poem number 3 which is poems by Blake. और आज ये जो poems by blake है आप सबको पता ही होगा, इसमें टू पार्ट्स हैं आपकी पोएम्स के, यानी दो पोएम्स गिवन हैं, जिसमें से जो पार्ट 1 यानी जो आपकी पहली पोएम है the divine image, आज इस डिवाइन इमेज का मैं पोएम का एक्सप्लेनेशन करने वाली हूँ। So let's begin with the explanation of the poem, लेकिन उससे पहले let's read about the author यानी let's read about the poet. So William Blake, whose picture you could see on my left hand side, is the poet of this poem. इनका बर्थ ईयर 1757 में हुआ था और डेथ ईयर 1827 में हुई थी। तो ये जो विलियम ब्लेक हैं ये एक कवि रह चुके हैं, एक पेंटर रह चुके हैं एंड एक इनग्रेवर भी रह चुके हैं। एनग्रेवर यानी वो व्यक्ति जो लकड़ी पे, ग्लास पे, वुड पे, किसी पर भी गूद के नाम लिखते हैं या वर्ड्स लिखते हैं, यानी वो ग्रेविंग का काम करते हैं, तो that is engraver. तो ये विलियम ब्लेक एनग्रेवर भी रह चुके हैं। ये जो देखते थे वही ये पेंटिंग, वही उसकी पेंटिंग करते थे क्योंकि ये पेंटर थे। और यूजुअली ये क्या पेंटिंग करते थे? Painting were the human beings beset with evil yet striving for the divine within them. अब बेसेट का मीनिंग क्या होता है? सराउंडेड, यानी जो किसी के इर्द गिर्द होता है। तो ये जो देखते थे वो ये चीज़ पेंट करते थे, और यूजुअली ये जो देखते थे वो होते थे ह्यूमन बींग्स, यानी ऐसे इंसान जिनके आसपास ईवल चीज़ें होती थी, यानी जो बुरी क्वालिटी से भरे रहते थे, यानी जिनको जेलसी, गुस्सा, एंगर, ग्रीडीनेस, लालच, ये उससे घिरे हुए लेते थे। लेकिन फिर भी इस तरीके के जो लोग होते थे वो फिर भी डिवाइन की खोज करते रहते थे, यानी कहीं ना कहीं भगवान से कनेक्ट होने की कोशिश करते रहते थे, क्योंकि आखिर तो इंसान है, उनको सुख, शांति और पीस कहाँ मिलेगा सारी तकलीफ़ों के बाद, जब तक वो भगवान से नहीं जुड़ेंगे। तो इस तरीके के लोगों की ये पेंटिंग करा करते थे। जो ब्लेक के लिरिक्स थे वो दो सेट ऑफ वॉल्यूम्स में हमेशा आए। पहला था सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस, तो जो इनकी सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस का कलेक्शन ऑफ सॉन्ग्स था उसमें से आपकी पहली पार्ट ऑफ पोएम ली गई है जिसका नाम है the divine image, जिसका एक्सप्लेनेशन आज हम पढ़ने वाले हैं। और दूसरी थी सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस, ये इनकी दूसरा कलेक्शन ऑफ पोएम्स था जिसमें से आपका second part of the poem लिया गया है जिसका नाम है the human abstract. Okay, representing the two contrary states of a human soul. और दोनों पोएम्स क्या रिप्रेजेंट करती हैं? दो अलग तरीके की इंसानों की आत्माएं जो अलग फील करती हैं। इस पोएम में आप एक ऐसी इंसान, इस टाइप के इंसानों के बारे में पढ़ोगे जो एक अलग टाइप के होंगे, और जब आप the human abstract पढ़ोगे तब एक अलग टाइप की ह्यूमन सोल के बारे में पढ़ोगे। और दोनों ही एक दूसरे के कॉन्ट्रास्ट में है, यानी दोनों ही एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। Okay, so this was all about the poet and now First part of the poem the divine image start करते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ मैं पोएम का। इस पोएम में डिवाइन इमेज बोली गई है भगवान को। डिवाइन यानी जो चीज़ भगवान से कनेक्टेड होती है, भगवान ही स्पिरिचुअली जो होती है, तो भगवान को ही डिवाइन इमेज कहा गया है, यानी कि स्पिरिचुअल मूर्त किसकी है? भगवान की। तो पोएट कहते हैं कि चार क्वालिटीज़ एक इंसान के अगर अंदर अगर आ जाए, और वो चार क्वालिटीज़ कौन सी है? मर्सी, किसी के ऊपर रहम करने की क्वालिटी, पिटी यानी किसी के ऊपर दया करने की क्वालिटी, पीस यानी काम एंड शांत रहने की क्वालिटी, एंड लव यानी प्यार की क्वालिटी। अगर ये चारों क्वालिटीज़ किसी इंसान के अंदर आ जाएं तो समझो वो इन भगवान, इंसान रूपी भगवान बन गए। क्यों? क्योंकि ये चारों क्वालिटीज़ भगवान के अंदर होती है। और जो लोग धीरे धीरे अपनी लाइफ से नेगेटिविटी को दूर करते हैं और इन क्वालिटीज़ को अपने अंदर इनकलकेट करने की कोशिश करते हैं, वो धीरे धीरे समझो भगवान बन जाते हैं। तो पोएट के कहने का मतलब ये है कि जो लोग इन सारी क्वालिटीज़ को अपने अंदर इनकलकेट कर लेते हैं वो गॉड के बहुत क्लोज हो जाते हैं, और ऐसे इंसानों को गॉड अपना चाइल्ड कंसिडर करते हैं, यानी अपना बच्चा कंसिडर करते हैं भगवान, और उनको अपनी शरण में ले लेते हैं। उनको कभी कोई दुख तकलीफ नहीं आने देते भगवान। ऑल्सो उनका पोएट का कहने का ये मतलब ये है कि हर इंसान में आपको भगवान देखेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं हर इंसान में ये क्वालिटी मौजूद होगी। क्यों? क्योंकि हमारे परम पिता जो गॉड हैं, परमेश्वर हैं, हम उन्हीं के बच्चे हैं, तो उन्हीं की क्वालिटीज़ कहीं ना कहीं हम में हैं। भले हम गुस्सा कर रहे हैं, हम लालच दिखा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम हैं तो उन्हीं के संतान। हमारे अंदर वो सब क्वालिटीज़ कहीं ना कहीं छुपी हुई हैं, हमें बस ढूंढनी है। तो पोएट कहते हैं कि सब सबको भगवान की नज़र से देखो, क्योंकि सबके अंदर एक भगवान बैठा हुआ है। किसी से लड़ाई झगड़ा मत करो, क्योंकि जहाँ पर प्यार है, जहाँ सुकून है, शांति है, वहीं पर समझो भगवान भी है। So this is all about the introduction of the poem, and now let's begin with the explanation of the poem line by line. To mercy, pity, peace and love, all pray in their distress. तो यहाँ फर्स्ट टू लाइंस में बोला जा रहा है कि जब भी हम ह्यूमन बींग्स डिस्ट्रेस में होते हैं, यानी परेशान होते हैं, अपनी तकलीफ़ों में परेशान हो रहे होते हैं, तो हम भगवान से क्या मांगते हैं? हम भगवान से मांगते हैं भगवान हम पे मर्सी करो, यानी रहम करो, हम पर दया करो, हमारे जीवन में शांति लाओ, हमारे जीवन में प्यार की भावना लेकर आओ, तो हम सारी ये तकलीफ़ों से बाहर निकल पाएँ। ऐसा हम सब ह्यूमन बींग्स करते हैं जब भी तकलीफ़ों में आते हैं। And to these virtues of delight return their thankfulness. Virtues का मतलब क्या होता है? गुड क्वालिटीज़, अच्छी क्वालिटीज़ जो हाई मॉरल स्टैंडर्ड्स की होती है। और डिलाइट यानी जब कोई चीज़ किसी को खुशी देती है।
तो and to these virtues of delight return their thankfulness, यानी जब इंसान तकलीफ़ों के वक्त भगवान से ये मर्सी, पिटी, पीस, लव मांगता है और भगवान देते भी हैं अपने बच्चों को, यानी हम इंसानों को देते हैं, तो जब हमें ये वर्चूज़ ऑफ डिलाइट मिलती है, यानी जब हमें ये हाई मॉरल गुड स्टैंडर्ड की जो क्वालिटीज़ भगवान देते हैं, उससे हमें डिलाइट यानी खुशी मिलती है। और हम फिर क्या करते हैं, हम रिटर्न में, बदले में भगवान से, भगवान के लिए बहुत थैंकफुल फील करते हैं, हम उनको बहुत धन्यवाद करते हैं कि thank you, आपने हमें ये सारी चीज़ें दी जिससे हमारी तकलीफ़ें दूर हुई और हमारी लाइफ बेटर हुई। For mercy, pity, peace and love is God our father dear. अब गॉड कौन है, भगवान कौन है? हमारे फादर। हम बोलते हैं ना परम पिता परमेश्वर। पिता क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये माना जाता है कि ये पूरी धरती को, पूरी सृष्टि को भगवान ने बनाया है और इसीलिए वही हमारे पिता हैं। अगर भगवान ने हमें बनाया है यानी तो ये जितनी भी क्वालिटीज़ जिस भी इंसान के अंदर होंगी, यानी मर्सी की, पिटी की, पीस की एंड लव की, समझो वो साक्षात भगवान है। क्यों? क्योंकि ये सारी क्वालिटीज़ हमारे परमपिता परमेश्वर में हैं। और समझो अगर हमें भी उन्होंने ये क्वालिटीज़ दे दी तो समझो हमारे अंदर भी भगवान बसेंगे, क्योंकि ये क्वालिटीज़ हमारे अंदर भी होंगी। And mercy, pity, peace and love is man his child and care. और समझो जिस इंसान में ये रहम की भावना, दया की भावना, शांति की और प्यार की भावना आ गई, जिस इंसान में, जिस भी मैन में आ गई, तो समझो भगवान उसे अपना चाइल्ड मान लेते हैं, यानी कि अपना बच्चा कंसिडर करते हैं और हमेशा उसकी केयर करते हैं। यानी ऐसे ऐसे व्यक्ति को भगवान अपनी शरण में ले लेते हैं और कभी उन पर कोई आँच नहीं आने देते, कोई तकलीफ़, कोई दुख उन तक पहुंचने नहीं देते। क्यों? क्योंकि ये जितनी भी क्वालिटीज़ हैं ये आपकी लाइफ को बेटर बनाती हैं और यही आपको भगवान के करीब ले जाएंगी। For mercy has a human heart, ये बोला जा रहा है for mercy has a human heart, मतलब जिस इंसान के दिल में मर्सी यानी रहम की भावना, यानी किसी को तड़पते हुए, बिलखते हुए, परेशान होते हुए देख रहे हो और हम उसको रहम आ रहा है हमको उसके ऊपर कि चलो रहम कर देते हैं, छोड़ देते हैं इसको, तो समझो वो एक इंसान का दिल है, वो एक समझो इंसान का दिल है। पिटी अ ह्यूमन फेस, और जब अगर हमें किसी के ऊपर रहम आ रहा है तो बाद में आखिर हमको उस पर दया भी आएगी कि चलो यार दया आ रही, चलो ले ले पैसे, चल तू ले ले, ठीक है। तो समझो अगर आपको किसी पर रहम की फीलिंग है, दया की भावना, तो समझो आपका इंसान का दिल है। And love the human form divine, और अगर आपके अंदर प्यार यानी लव की फीलिंग है तो समझो आप ह्यूमन फॉर्म डिवाइन हो गए हो। यानी अगर आपके अंदर मर्सी, लव और प्यार की फीलिंग आ गई है तो आप समझो इंसान के रूप में एक भगवान ही हो।
क्यों? क्योंकि आपके जो परम पिता परमेश्वर जो गॉड हैं उनके अंदर ये क्वालिटीज़ हैं। आपने उनसे प्रेयर में ये सारी चीज़ें मांगी जब आप तकलीफ़ में थे, उन्होंने आपको दी भी। तो अब समझो क्या हो गया, आपके अंदर ये सारी क्वालिटीज़ आ गई और आप उनके बच्चे हो और कहीं ना कहीं भगवान आपके अंदर समा रहे हैं। तो अगर भगवान आपके अंदर समा रहे हैं तो आप इंसान के रूप में डिवाइन हो, यानी इंसान के रूप में आप गॉड हो, यानी सबके अंदर एक भगवान बसता है। And peace the human dress, और ऐसे व्यक्ति जो होते हैं वो हमेशा पीस में रहते हैं, यानी सुकून और शांति में रहते हैं। ऐसे लोग कभी किसी से झगड़ा और लड़ाई कभी नहीं करते। वो लोगों ने पीस को अपना ड्रेस, अपना वस्त्र बना दिया। वो पीस को मानो पहन के घूमते हैं, यानी चाहे कैसी भी सिचुएशन, कैसी भी कंडीशन आ जाए, वो लोग हमेशा शांत रहेंगे, पीसफुल रहेंगे और सुकून में रहेंगे, कभी झगड़ा नहीं करेंगे। तो ऐसे लोग क्या के क्या होते हैं ऐसे लोग? तो ऐसे लोग इंसान के रूप में समझो भगवान हैं। तो पोएट का यहाँ बोलने का मतलब ये है कि हर इंसान के अंदर एक भगवान बसता है, हमें सबसे प्यार करना चाहिए, यानी हमको सबके लिए मर्सी, दया, लव एंड पीस की फीलिंग रखनी चाहिए, तभी भगवान भी हमारे पास होंगे। Then every man of every clime that prays in his distress. Clime का मतलब क्या होता है? Here man of every region, caste and colour. कोई भी आदमी किसी भी कास्ट का, किसी भी कलर का, चाहे वो गोरा है, काला है, किसी भी रीजन का, यानी किसी भी जगह का। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि कोई भी आदमी, चाहे वो किसी भी कास्ट का हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, कैसा भी कलर है उसका, किसी भी रीजन का है, आपके देश का है कि विदेश का है, कहीं का भी है, वो हमेशा प्रेयर करेगा भगवान से जब भी डिस्ट्रेस में होगा, यानी जब भी तकलीफ में होगा, हमेशा। Prays to the human form divine. और किससे प्रेयर करेगा? ह्यूमन फॉर्म डिवाइन से। यानी प्रेयर तो गॉड से ही करेगा, लेकिन गॉड किस फॉर्म में है? ह्यूमन फॉर्म में है। इसका एग्जाम्पल है जीसस क्राइस्ट। जब जीसस क्राइस्ट थे वो तो इंसान के रूप में ही पैदा हुए थे इस धरती पे, भले ही गॉड है लेकिन इंसान के रूप में ही पैदा हुए थे, और उन्होंने ही ये सारी क्वालिटीज़ लोगों तक पहुंचाई, अपने बच्चों तक पहुंचाई कि मर्सी, पिटी, लव, पीस, ये सब क्वालिटीज़ आप एक दूसरे में आपस में रहो, रखो। तो हम क्या करते हैं, हम प्रेयर तो इंसान की ही करते हैं, जीसस की कर रहे हैं, जिन्होंने इंसान के रूप में जन्म लिया इस देश धरती पर, लेकिन वो है क्या? वो डिवाइन है, वो गॉड है। और इन लोगों के पास, ऐसे लोगों के पास कौन सी क्वालिटी होती है? Love, mercy, peace and pity की क्वालिटी होती है। और यही प्रवचन वो दुनिया को भी बांट के चले गए कि इसी के साथ रहो, तभी आपकी दुनिया स्वर्ग जैसी होगी।
And all must love the human form. अब ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऑल, और हम सभी को प्यार करना चाहिए ह्यूमन फॉर्म को। यानी अगर हमने प्रेयर में भगवान से मर्सी, पिटी, पीस, लव ये क्वालिटीज़ मांगी हैं, भगवान ने हमें दी भी हैं, that means ये सारी क्वालिटीज़ किसके अंदर आ गई? ये सारी क्वालिटीज़ हमारे अंदर आ गई। और ये भगवान की जो क्वालिटीज़ अगर हमारे अंदर आ गई, that means साक्षात भगवान हमारे अंदर बसते हैं। अगर मैं आपसे लड़ाई कर रही हूँ, that means मैं आपसे नहीं लड़ाई कर रही हूँ, मैं भगवान से लड़ाई कर रही हूँ, क्योंकि आपके अंदर भी कहीं ना कहीं वो भगवान बसते हैं। अगर मैं आपको गाली बक रही हूँ तो that means मैं आपको गाली नहीं बक रही, समझो मैंने उस भगवान को गाली बक दी, क्योंकि आपके अंदर वो भगवान बस रहे हैं। इसीलिए हमें प्यार करना चाहिए सारे ह्यूमन फॉर्म को, यानी सारे ही ह्यूमन बीइंग्स को। क्यों? क्योंकि सबके अंदर भगवान बसते हैं और सबके अंदर कहीं ना कहीं ये चार क्वालिटीज़ होती हैं, क्योंकि हम उस परम पिता परमेश्वर के बच्चे हैं, हमारे अंदर वो क्वालिटीज़ होंगी ही, अपने फादर की क्वालिटीज़। इन हेथिन, टर्क और ज्यू। हेथिन का मतलब क्या होता है? A person who belongs to different region, एक ऐसा व्यक्ति जो एक अलग ही रीजन में बिलोंग करता है, हमारे आसपास के रीजन का नहीं है। टर्क मतलब टर्की में रहने वाला व्यक्ति, ज्यू यानी यहूदी कास्ट का जो व्यक्ति है। तो ये बोला जा रहा है हमसे कि चाहे आप किसी, कोई व्यक्ति किसी भी रीजन का हो, किसी भी कास्ट का हो, चाहे टर्की का हो, यहूदी का हो, आपके देश का हो, विदेश का हो, काला हो, गोरा हो, किसी भी कास्ट का हो, डजेंट मैटर, आप हर ह्यूमन फॉर्म को प्यार करिए और प्यार की नज़र से देखिए, रिस्पेक्ट करिए, पीस बनाए रखिए, रहम, मर्सी एंड पिटी की फीलिंग रखिए, दया की फीलिंग रखिए। Where mercy, love and pity dwell, क्यों? क्योंकि जहाँ पर रहम, प्यार और दया की भावना ड्वेल करती है, यानी रहती है लोगों के बीच में, there God is dwelling too, और वहीं पर समझो भगवान भी ड्वेल करते हैं, यानी कि रहते हैं। अगर लोगों के बीच में आपस में प्यार है, दया भावना है, रहम की भावना है, शांति अमल की भावना है आपस में, तो समझो वहाँ पर भगवान रह रहे हैं। क्यों? क्योंकि भगवान के बनाए हुए बच्चे अगर आपस में प्यार से रहेंगे तो भगवान भी वहीं रहेंगे अपने बच्चों के साथ। जहाँ बच्चे आपस में लड़ेंगे तो भगवान भी छोड़ के चले जाएंगे कि ऐसे बच्चों के साथ नहीं रहना। जैसे माँ बाप छोड़ देते ना दो लड़ते बच्चों को कि लड़ते रहो, इतना सिखा रहे हो समझ में नहीं आ रही, वैसे ही भगवान भी छोड़ देते हैं। तो जहाँ ये चार क्वालिटीज़ आपके अंदर रहेंगी वहाँ पर मानो भगवान आपके परमपिता परमेश्वर भी रहेंगे। सो बेसिकली पोएम में बहुत ही डिवाइन टच है। पोएट के कहने का मतलब ये है कि आपस में एक दूसरे से प्यार करो, हर इंसान को प्यार करो और उस, उनसे दया और रहम की भावना रखो, क्योंकि हर इंसान के अंदर एक भगवान बसता है। Okay, summary of the poem. The Divine Image is one of the most famous of William Blake's poems. तो डिवाइन इमेज नाम की जो ये पोएम है ये किस पोएट ने लिखी है? विलियम ब्लेक ने लिखी है और उनकी कई फेमस कविताओं में से एक ये भी उनकी फेमस कविता है।
इस पोएम में जो पोएट है विलियम ब्लेक, वो ये प्रोक्लेम करते हैं, यानी कि ये दावा करते हैं कि that God's mercy, pity, peace and love appear on earth in the human form. वो ये कहते हैं कि भगवान के अंदर चार क्वालिटीज़ हैं। वो चार क्वालिटीज़ कौन सी हैं? Mercy, pity, peace and love की, यानी रहम करने की क्वालिटी, दया करने की क्वालिटी, पीस यानी शांति की क्वालिटी और लव यानी प्यार की क्वालिटी। तो ये चार क्वालिटीज़ किसकी हैं? भगवान की क्वालिटीज़ हैं। और ये क्वालिटीज़ हमको अर्थ यानी धरती पर दिखती हैं। किस फॉर्म में? इन द ह्यूमन फॉर्म, इंसान के फॉर्म में। क्यों इंसान के फॉर्म में दिखती हैं? क्यों? क्योंकि पोएट कहते हैं कि हमारे फादर कौन है? हमारे परम पिता परमेश्वर यानी हमारे फादर हमारे गॉड हैं, क्योंकि भगवान ने धरती बनाई है यानी हम सब उनके बच्चे हुए। That means अगर गॉड में ये चार क्वालिटीज़ हैं तो यानी कि हम सब बच्चों में भी ये क्वालिटीज़ होंगी। कहीं ना कहीं अंदर ये क्वालिटीज़ हैं, बस हमें ढूंढने की देरी है। क्यों? क्योंकि हम किसके सराउंड हो गए हैं? हमारे आसपास ग्रीड यानी लालच की भावना, एंगर, गुस्सा, ये सब टाइप की फाइट, लड़ाई झगड़ा, ये सब क्वालिटीज़ के हम इर्द गिर्द आ गए हैं। लेकिन जब हम तकलीफ़ में आते हैं, परेशानी में आते हैं, तो हम किससे पूजा करते हैं, हम किससे प्रेयर करते हैं? भगवान से प्रेयर करते हैं कि हमें भगवान हम पर दया करो, पिटी करो, हम पर प्यार बरसाओ, अपना रहम बरसाओ, ताकि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। यस, तो पोएट का कहना यह है कि धरती पर ये सारी क्वालिटीज़ ह्यूमन फॉर्म पर इसलिए हैं क्योंकि हम भगवान के बच्चे हैं और कहीं ना कहीं हम में भी ये क्वालिटीज़ हैं जिस वजह से हमारे अंदर एक भगवान बसता है। भगवान की जो जेंटलनेस और काइंडनेस है, जो भगवान हमारे लिए इतना जेंटल, इतने काइंड है, express themselves through human kind. Every person has a bit of God in them. और पोएट कहते हैं कि हर इंसान के अंदर मानो गॉड है, यानी भगवान बसते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप में ये क्वालिटी है यानी आप में भगवान बसते हैं। Okay, and this the speaker argues should create a feeling of connection and unity between all people. और इस वजह से जो स्पीकर यानी कि जो हमारे पोएट हैं वो कहते हैं कि भाई हम में, हम सब लोग, हम सब इंसानों को आपस में एक कनेक्शन की फीलिंग को डेवलप करना चाहिए और यूनिटी यानी एकता बनाई रखनी चाहिए, यानी कि आपस में एक दूसरे से प्यार करना चाहिए, चाहे वो व्यक्ति कोई भी धर्म का हो, कोई भी कास्ट का हो, आपके रीजन का हो या ना हो, यानी कि यहाँ पर आपके देश में रहता है कि विदेश में, डजेंट मैटर, लेकिन आपस में एक दूसरे से प्यार करो, रहम, मर्सी, पिटी, लव, पीस, इन सब की फीलिंग रखो। क्यों? क्योंकि हर इंसान में गॉड बसता है, यानी कि भगवान बसते हैं। जब भी कोई डिफ़िकल्ट टाइम, कोई मुसीबत का समय, परेशानी आती है किसी भी इंसान में, तो हर इंसान किसको प्रेयर करता है? भगवान से प्रेयर करता है कि भगवान रहम दे दो, पिटी दे दो, यानी दया, पीस, शांति एंड लव, ये सब दे दो। और जब लोगों को भगवान ये सारी चीज़ें दे देते हैं तो वो बहुत ग्रेटफुल फील करते हैं, बहुत खुशी फील करते हैं और इतनी वंडरफुल क्वालिटीज़, ये चारों क्वालिटीज़ पाके वो भगवान को हमेशा thank करते हैं, यानी thank you बोलते हैं कि हमें thank you ये चीज़ें देने के लिए, ताकि हमारी प्रॉब्लम सुधरी और हमारी लाइफ अच्छी हुई।
और क्योंकि गॉड जो हमारे केयरिंग फादर है, यानी हमारे परमपिता परमेश्वर है, is none other than the forces of mercy, pity and peace and love. क्योंकि वो स्वयं भगवान स्वयं क्या है, रहम, पिटी, पीस एंड लव की मूर्ति है, क्योंकि भगवान के अंदर ही ये सारी चारों क्वालिटीज़ होती हैं। And humanity, God's beloved child, is a live example of these qualities. And humanity यानी जो हम इंसान हैं, जो भगवान के बच्चे हैं हम लोग। क्यों? क्योंकि अगर वो हमारे परमपिता परमेश्वर हैं तो हम उनके बच्चे हैं। हम सब लाइव एग्जाम्पल यानी जीता जाता एग्जाम्पल है इन क्वालिटीज़ का। क्योंकि अगर हमें किसी, किसी डॉगी को मानो मरते हुए देखते हैं तो हमारे अंदर दया की भी फीलिंग आ जाती है, हमको उससे प्यार आता है। अगर लड़ाई होती तो लगता है नहीं यार थोड़ी शांति होनी चाहिए, या कोई किसी को मार रहा है तो हमको रहम आ-, हम सोचते हैं रहम तो करो उस पर। तो अगर ये क्वालिटीज़ हमारे अंदर हैं that means हम जीता जाता एग्जाम्पल है भगवान का। क्योंकि हमारे फादर गॉड के अंदर ये क्वालिटीज़ है तो हमें भी कहीं ना कहीं उन ये क्वालिटीज़ होंगी, क्योंकि हम उनके बच्चे हैं। तो पोएट के कहने का मतलब है कि हमारे अंदर भी भगवान बस रहा है और आपस में एक दूसरे की रिस्पेक्ट करो, प्यार से रहो, पीस से रहो। क्यों? क्योंकि अगर मैं किसी को गाली बकती हूँ that doesn't mean कि मैं उनको गाली बक रही हूँ, it means मैं गॉड को गाली बक रही हूँ, क्योंकि उनके अंदर भगवान बसते हैं। Okay, that's because mercy appears in the human heart. और इसी वजह से, क्योंकि हम भगवान के बच्चे हैं, उनकी क्वालिटी हम में, इसी वजह से अगर मेरे अंदर मर्सी यानी किसी के ऊपर रहम की फीलिंग है, that means मेरा इंसान का दिल है। अगर मैं किसी पे पिटी कर रही हूँ यानी दया की फीलिंग कर रही हूँ, यानी मेरा एक इंसान का चेहरा है, क्योंकि ये सब इन भगवान की क्वालिटीज़ हैं। Love takes the shape of human body and peace wears human clothing. अगर मैं, मेरे अंदर प्यार की फीलिंग है, लव की फीलिंग है, that means मैं इंसान के रूप में भगवान बन गई हूँ ऑलमोस्ट। एंड पीस यानी ये जो शांति का जो कपड़ा है, ये जो ड्रेस है, समझो मैं पहनकर घूम रही हूँ। अगर बेसिकली ये बोला जा रहा है कि जो लोग शांति, पीस, कामनेस चाहते हैं अपनी लाइफ में, वो समझो इस पीस को अपना कपड़ा बना के घूमते हैं, यानी कभी नहीं उतारते, यानी वो जहाँ जाते हैं हमेशा पीस में ही रहते हैं, कभी किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते, ना कभी किसी का गलत कर सकते हैं। Therefore every single suffering person, अगर हर एक उस व्यक्ति की बात करें जो सफ़र कर रहा है, तकलीफ़ों में है, परेशानियों में है इस पूरी दुनिया में, वो क्या करेगा? वो हमेशा प्रे करेगा भगवान से कि भगवान मुझे ये चारों क्वालिटीज़ दे दो। Is actually praying to the holy human body which is the embodiment of love, mercy, pity and peace. तो बेसिकली जब भी हम तकलीफ में होते हैं, सफ़र कर रहे होते हैं, तो हम प्रेयर करते हैं। किससे प्रेयर करते हैं? एक ह्यूमन बॉडी से ही तो प्रेयर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम जीसस से, जीसस से प्रेयर कर रहे हैं तो जीसस कौन थे? जीसस इस दुनिया में एक इंसान का जन्म लेकर आए थे। वो थे तो भगवान, लेकिन इंसान का जन्म लेकर आए थे और उनके अंदर love, mercy, pity and peace की क्वालिटीज़ थी और यही उन्होंने अपने फॉलोअर्स में फैलाई, स्प्रेड करी।
और उसी को लोग आज तक फॉलो कर रहे हैं। तो हम जब तकलीफ़ में होते हैं तो हम एक इंसान से ही प्रेयर कर रहे हैं जिसने इंसान का जन्म लिया है इस धरती पर, लेकिन वो गॉड है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर ये चारों क्वालिटीज़ हैं, तभी तो वो गॉड है। तो एवरीबडी, हर इंसान लव करे और केयर करे फॉर एवरी पर्सन, यानी हमें सबको प्यार करना है, सबकी केयर करनी है, सबके लिए हमें मर्सी एंड पिटी की फीलिंग रखनी है। डजेंट मैटर किस भी रिलीजन का, किस भी कास्ट का, किस भी कलर का इंसान वो है, भले वो टर्की का क्यों ना हो, यहूदी धर्म का क्यों ना हो, लेकिन फिर भी हमको उनको लव करना है, केयर करना है, क्योंकि उनके अंदर भगवान बसते हैं। Since mercy, love and pity which are God take human form, that means that God lives inside every person. क्यों? क्योंकि मर्सी, लव एंड पिटी की जो फीलिंग है, जो कि अपने आप में गॉड की फीलिंग है, अगर वो फीलिंग इंसानों में है, हम ह्यूमन फॉर्म में हैं, तो समझो हमारे अंदर भी भगवान रहते हैं। That means God lives inside every person, हर इंसान के अंदर भगवान है। और बेसिकली ये बोलने का मतलब है पोएट का कि ये जो पूरी पोअम है उसमें एक डिवाइन टच है, और अगर हम आपस में रहम, पिटी, लव, प्यार, पीस के साथ नहीं रहेंगे तो भगवान भी हमारे साथ नहीं रहेंगे। जहाँ ये सारी फीलिंग्स, ये सारी क्वालिटीज़ हैं, भगवान भी वहीं रहेंगे। Okay, so this was all about the summary. I hope आपको second part of the poem, the human abstract. Pity would be no more if we did not make somebody poor. तो पोएट कहते हैं कि पिटी की भावना, यानी किसी पर रहम करने की भावना, दया करने, सॉरी, दया करने की भावना तब तक नहीं रहेगी जब तक इंसान धरती पर पुअर नहीं है कोई, यानी कि कोई गरीब नहीं है। अगर देश में, दुनिया में गरीबी नहीं है तो आप दया किस पर करोगे? And mercy no more could be if all were as happy as we. और आप मर्सी यानी रहम किस पर करोगे अगर इस दुनिया में सब लोग खुश रहेंगे हमारी तरह। अगर जैसे हम खुश हैं वैसे सब लोग अगर खुश रहेंगे तो आप रहम किस पर करोगे? तो बेसिकली यहाँ पर दो वर्चूज ऑफ डिलाइट की बात करी गई है, पहली पिटी और दूसरी मर्सी। और पोएट यहाँ कहते हैं कि जिन जगहों पर पिटी एंड मर्सी की ज़रूरत पड़ रही है, इन वर्चूज ऑफ डिलाइट की ज़रूरत पड़ रही है, वो एक नेगेटिव एनवायरनमेंट है। यानी जब तक, जब नेगेटिव एनवायरनमेंट होता है तब हमें इन वर्चूज ऑफ डिलाइट की ज़रूरत पड़ती है। यानी नेगेटिव एनवायरनमेंट हम कैसे समझें? यानी पुअर, यानी पावर्टी, यानी गरीबी एक नेगेटिव एनवायरनमेंट है। लोग अगर खुश नहीं हैं, जहाँ पर लोगों पर लोग परेशान हैं, दुखी हैं, जहाँ पर लोगों पर रहम करने की ज़रूरत है, तो वो क्या है? वो एक नेगेटिव एनवायरनमेंट है। तो पोएट कहते हैं कि ये दो पॉजिटिव क्वालिटी की वजह से ही एक नेगेटिव एनवायरनमेंट आता है, और negative in, in virtues of delight की तब ज़रूरत पड़ती है जब कोई नेगेटिव एनवायरनमेंट होता है। यस, And mutual fear brings peace till the selfish love increases. अब ये बोला जा रहा है and the mutual fear brings peace, यानी जब लोगों को ऐसा लगता है कि चलो ठीक है, हम दुखी हैं तो वो भी दुखी है, चलो चलो हम खुश तो चलो वो खुश, हाँ अगर हम गरीब हैं तो चलो अच्छा वो भी तो गरीब है, तो लोगों में एक म्यूचुअल, अगर वो देख रहे हैं म्यूचुअलिटी है लोगों में कि चलो हम दुखी हैं तो दुखी हैं तो चलो वो भी दुखी है, तो उससे क्या होता है, उससे एक पीस की फीलिंग आती है लोगों में। यहाँ पर लोगों की शांति है, यानी पीस अगेन एक थर्ड आपका वर्च्यू ऑफ डिलाइट है, यानी पीस कब आ रहा है, अगेन जहाँ पर नेगेटिव एनवायरनमेंट है, यानी जब म्यूचुअल फेयर, आपसी डर की बात आ रही है, अरे यार मेरे को अच्छे मार्क्स नहीं मिले यार उसको भी नहीं मिलना चाहिए। जब तक लोगों में ये फीलिंग है कि चलो ना हमसे कोई बड़ा ना हमसे कोई छोटा, हम अगर हम नदी में गिर रहे हैं तो चलो सामने वाला भी नदी में गिर रहा है, जब तक ये म्यूचुअल फेयर लोगों में है तब तक शांति बनी हुई है, यानी पीस बना हुआ है। और तब कब तक बना हुआ है ये peace, till the selfish love increases, यानी जब तक ये स्वार्थी प्यार लोगों में बढ़ नहीं जाता, यानी जब तक इमोशंस हाई एक्सटेंट पॉइंट पे नहीं पहुंच जाते तब तक ये पीस बना हुआ है। इसका एक एग्जाम्पल आप समझिए, यानी उस आपके फ्रेंड के आपके मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे तो आपके फ्रेंड के भी मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे, तो आपको क्या मिला हुआ है, पीस, शांति मिला है। उसको भी इसलिए शांति मिली, चलो मेरी फ्रेंड के मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे, लेकिन अब मुझे उससे कोई स्वार्थ है, कोई स्वार्थ है, मुझे उससे कोई अपना काम निकलवाना है, मुझे उससे कॉपी चाहिए, तो मैं क्या बोलूँगी, आज मेरी मम्मी ने तेरे लिए घर से टिफ़िन भेजा है, आज तू खा, चल मुझे फिर कॉपी दे देना। तो अब ये प्यार तब बढ़ा, कब बढ़ा प्यार? तब बढ़ा जब सेल्फिशनेस आई, यानी जब स्वार्थीपना आया। ओके, देन क्रूअल्टी, और फिर यहीं से ही प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। और किस तरीके की प्रॉब्लम स्टार्ट होती है, then cruelty knits a snare and spreads his baits with care. अब स्नेयर क्या होता है, अ ट्रैप, यानी कि जाल, जब आप किसी के लिए जाल बुनते हो। और बेट क्या होता है, फूड और समथिंग टू कैच थिंग्स, जब आप किसी चीज़ को पकड़ने के लिए कुछ खाना या कुछ चारा डालते हो ताकि सामने वाला पकड़ में आ जाए, उस ट्रैप में फंस जाए, यस, तो उसको हम कहते हैं बेट। तो यहाँ पर ये बोला गया है कि जो क्रूअल्टी है, अब क्रूअल्टी मतलब क्या होता है, क्रूरता, यानी आप किसी के साथ बहुत क्रूर हो। तो पोएट क्या कह-, कहते हैं, क्रूअल्टी को यहाँ पर कंसिडर करा गया है कि क्रूअल्टी कोई शिकारी है, क्रूअल्टी कोई शिकारी है, जैसे कि शिकारी अपने प्रे यानी अपने शिकार को पकड़ने के लिए कोई जाल बुनता है और अपना बेट यानी चारे को ऐसे स्प्रेड करके ऐसे फैला के रखता है ताकि वो अपने शिकार को पकड़ ले। उसी तरह क्या हो रहा है, उसी तरह ये जो क्रूअल्टी है ये हम लोगों को घेर के रखी हुई है। यस, क्रूअल्टी से क्या हो रहा है, मतलब ये क्रूअल्टी वो ईविल क्वालिटी है, वो बुरी क्वालिटी है जो कहाँ से आ रही है, वर्चूज ऑफ डिलाइट से आ रही है, यानी कि मर्सी, पिटी, पीस, लव, ये जो भी चारों क्वालिटीज़ अभी हमने पढ़ी, जो चार वर्चूज ऑफ डिलाइट हमने पढ़े, ये सब कहाँ से आ रहे हैं, ये, ये इनकी वजह से ही क्रूअल्टी आ रही है। यानी लोगों में मन में अच्छी भावना तो होती है लेकिन धीरे-धीरे सेल्फिशनेस यानी स्वार्थ आ जाता है, जिससे क्रूअल्टी यानी क्रूर बिहेवियर आ जाता है। यस, तो क्रूअल्टी एक ऐसी चीज़ है कि जब लोग परेशान होते हैं, तकलीफ होते हैं, तो क्रूअल्टी से यानी क्रूरता से लोग उनको फंसाते हैं और अपने जाल में फंसाने की कोशिश करते हैं और उनका फ़ायदा उठाते हैं। ओके, तो चार virtues of delight, mercy, pity, peace and love से क्या, किस नई ईविल क्वालिटी ने जन्म लिया? क्रूअल्टी यानी क्रूरता ने जन्म लिया। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं इसमें हम। He sits down with holy fears and waters the ground with tears. He कौन है यहाँ पे? ही वो इंसान है जिसके साथ बुरा हुआ है, जिसके साथ क्रूर व्यवहार किया गया है। तो अब ये इंसान जिसको फंसा दिया गया, जिसके साथ धोखा हुआ है, जिसके साथ बुरा व्यवहार किया गया है, वो बेचारा थक के हार के धरती पर बैठ जाता है और उसमें क्या आते हैं? होली फियर्स, यानी डर आता है उसके अंदर कि अब मैं क्या करूँ, मेरे साथ ये हो गया वो हो गया, तो अब मैं कैसे लाइफ में आगे बढ़ूँ। भाई उसको कहीं ना कहीं डर खाता है, तो वो बेचारा थक हार के ज़मीन पर बैठ जाता है और उसके अंदर डर खाता है उसको। On waters the ground with tears, जब उसको डर खाता है तो बेचारा वो बंदा क्या करता है? वो रोता है। और जब वो रोता है तो जो ज़मीन पे बैठकर जब वो रोता है तो ज़मीन पर पानी की जगह क्या पड़ रहा है? ज़मीन पर पानी की जगह उसके टीयर्स यानी उसके आंसू गिर रहे हैं। तो वो ज़मीन जहाँ पर पानी गिरेगा और एक पेड़ उगेगा तो एक अच्छा पेड़ उगता है, लेकिन वो ज़मीन जो किसी के दुख से और किसी की तकलीफ़ से जिसके ऊपर आंसू गिरे तो उसके ऊपर कैसा पेड़ उगेगा? तो then humility takes its roots underneath his foot. Humility का मतलब क्या होता है? The quality of not thinking that you are better than others. एक ऐसी क्वालिटी जिसमें आप कभी ऐसा नहीं सोचते हो कि मैं दूसरे से बेहतर हूँ। आपको ऐसा लगता है मैं किसी से बेहतर हो ही नहीं सकता, हमेशा अपने आप को नीचे कंसिडर करते हो आप, जबकि आप बेहतर हो सकते हो, आप हो भी, लेकिन फिर भी आप अपने आप को ह्यूमिलिएट कर रहे हो, यानी कि आप अपने आप को ये कंसिडर कर रहे हो कि मैं किसी से बेटर नहीं हो सकता हूँ। तो क्या होता है, वो बेचारा इंसान थक के ज़मीन पर हार कर बैठ जाता है, रोता है, और जब वो रोता है तो उसके आंसू ज़मीन पर पड़ते हैं। तो वहाँ जब आंसू वो ज़मीन पर पड़ेंगे तो वहाँ पर कैसा पेड़ उगेगा? वहाँ पेड़ उगेगा ह्यूमिलिटी का, ह्यूमिलिटी का पेड़ उगेगा वहाँ पर। यानी अगेन एक अगेन नई इमोशन क्रिएट हो गई, ह्यूमिलिटी। तो ये जो ह्यूमिलिटी है वो पेड़ ह्यूमिलिटी का होगा, उसकी रूट्स, उसकी जड़ें ह्यूमिलिटी की होंगी। और इससे क्या हुआ, इससे एक के बाद दूसरी, दूसरी से तीसरी, तीसरी से चौथी, ये सब क्या हो रहा है, ये सब बैड ईविल क्वालिटीज़ जन्म ले रही हैं। तो mercy, pity, peace and love से पहले क्रूअल्टी आई, क्रूअल्टी जिसके ऊपर आई वो बंदा रोया, रो के उसने ज़मीन पे आंसू गिराए, तो उससे कौन सा पेड़ होगा, उससे ह्यूमिलिटी का पेड़ होगा। और वो जो ह्यूमिलिटी थी ये एक अगेन नई ईविल क्वालिटी है जो जन्म, जिसने जन्म लिया है, ठीक है।
Soon spreads the dismal shade of mystery over his head. तो यहाँ पर डिस्मल का मतलब क्या है? डिस्मल का मतलब होता है सैडनेस यानी दुख। और यहाँ पर मिस्ट्री का मतलब क्या है? मिस्ट्री का वैसे तो मतलब होता है रहस्य, लेकिन यहाँ पर मिस्ट्री को हमने बोला है लीव्स, यानी कि मिस्ट्री का मतलब बताया गया है यहाँ पर पत्ते। तो यहाँ ये बोला जा रहा है कि जैसे जैसे ह्यूमिलिटी का पेड़ उगेगा उसके ऊपर किसके पत्ते आएंगे? मिस्ट्री यानी रहस्य के पत्ते आ जाएंगे, यानी कुछ रहस्यमय चीज़ें जो लोगों को समझ में नहीं आएंगी। तो यहाँ ये बोला जा रहा है कि ह्यूमिलिटी जैसे पेड़ उगता जाएगा उसके साथ मिस्ट्री के पत्ते उस पर उगते जाएंगे। मिस्ट्री को यहाँ पर लीव्स बोला गया है। And the caterpillar and fly feed on the mystery. अब कैटरपिलर एंड फ्लाई क्या है? दो इंसेक्ट्स हैं। हम सबको पता है कि कैटरपिलर किस पर फीड करता है? कैटरपिलर लीव्स खाता है, यानी लीव्स खा के जिंदा रहता है। और कैटरपिलर एंड फ्लाई यानी मक्खी को क्या बोला गया है? ईविल का सिंबल माना गया है, यानी कि बुरी, बुरे का सिंबल माना गया है। तो यहाँ ये बोला गया है कि ज, कि ये जो ह्यूमिलिटी के पेड़ हैं, यानी कि ये जो ईविल पेड़ है, इस पर पत्ते भी कैसे हैं? मिस्टीरियस पत्ते। अब लोग जो हैं इन मिस्टीरियस, इन रहस्यमयी चीज़ों को समझने में इतना खो जाते हैं कि वो अंदर की चीज़ें नहीं देख पाते। यानी इस घने पत्तों के पेड़ ने क्रूएल्टी को ऐसा ढका है कि लोग रहस्य समझने में लग जाते हैं और उनको क्रूएल्टी दिख ही नहीं रही कि एक्चुअली क्रूएल्टी हो रही है, यानी हमारे साथ बुरा व्यवहार हो रहा है। वो इतना खो गए हैं मिस्ट्री को सुलझाने में। और ये जो कैटरपिलर और फ्लाई हैं ये क्या खाते हैं? ये मिस्ट्री यानी कि लीव्स खाते हैं, फीड ऑन मिस्ट्री यानी कि ये लोग लीव्स खाते हैं। तो क्या होगा जब ये लोग मिस्ट्री खाएंगे यानी नेगेटिव पेड़ में से निकली हुई नेगेटिव पत्ते खाएंगे तो ये भी ग्रो करेंगे, यानी ये भी बढ़ते जाएंगे, they will increase in number. तो उससे क्या होगा, ये कैटरपिलर एंड फ्लाई जो कि नेगेटिविटी का सिंबल है, ईवल सिंबल है, ये भी इंक्रीज होगी। यानी नेगेटिव वर्च्यूज से दूसरी नेगेटिव वर्च्यूज जन्म लेती जा रही है, इंक्रीज होती जा रही है, यहाँ तक कि पॉजिटिव वर्च्यूज से भी नेगेटिव वर्च्यूज ही जन्म ले रही है। यानी mercy, pity, peace and love, ये चारों नेगेटिव पॉजिटिव वर्च्यूज हैं और इससे किसने जन्म लिया? क्रूएल्टी, ह्यूमिलिटी। फिर ये कैटरपिलर एंड फ्लाई खाएंगे तो ये भी एक नेगेटिविटी बढ़ाएंगे, ऑल these things. और अगेन ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये सारी चीज़ें ईविल हैं, ये सारी चीज़ें नेगेटिव क्वालिटीज़ हैं। And it bears a fruit of deceit, ruddy and sweet to eat. अब डिसीट का मीनिंग क्या होता है? फ्रॉड, यानी किसी के साथ धोखा करना। एंड रडी का मतलब क्या होता है? ब्राइट रेड कलर, बहुत डार्क राइट ब्राइट रेड कलर, जब लाल जूसी कोई फ्रूट दिखता है तो उसे हम रडी कहते हैं। And it bears a fruit of deceit, ruddy and sweet to eat. अब ये जो ह्यूमिलिटी का पेड़ है, जो कि एक नेगेटिव क्वालिटी का पेड़ है, इसमें पत्ते भी नेगेटिव क्वालिटी के आ रहे हैं और जो दूसरे इंसेक्ट्स इस नेगेटिव पत्तों को खा रहे हैं वो भी खा के they will increase in number, वो भी नेगेटिविटी बढ़ा रहे हैं। तो इतने ख़राब पेड़ में जो फ्रूट आ रहा है, जो फल उग रहे हैं, वो भी किसके होंगे? डिसीट के, यानी कि धोखे के होंगे। लोगों को ये वाले जो फल होते हैं बहुत जूसी लगते हैं, रेड कलर के बढ़िया फ्रूट लगते हैं, खाने में उनको स्वीट यानी बढ़िया लगते हैं, लेकिन जब वो खाते हैं तो बार बार क्या खाते हैं? धोखा खा रहे हैं। वो बार बार क्या खा रहे हैं? धोखा खाते हैं। And the raven his nest has made in its thickest shade. और रेवन क्या है? रेवन इस बर्ड का नाम है। Raven is a large black bird that has unpleasant voice. तो एक ऐसी बड़ी सी ब्लैक कलर की बर्ड होती है जिसकी आवाज़ अनप्लेजेंट होती है, यानी बिल्कुल अच्छी नहीं होती। इस बर्ड को भी ईवल का सिंबल माना जाता है, यानी डेथ का और बर्बादी का सिंबल माना जाता है, डेथ का सिंबल माना जाता है। तो इस पेड़ में जिसकी जड़ें ह्यूमिलिटी की हैं, जिसके पत्ते मिस्ट्री के हैं, इसने ढाका क्रूएल्टी को हुआ है, जो इंसेक्ट्स इसके पत्तों को खा रहे हैं वो इंसेक्ट्स भी क्रू मतलब मिस्टीरियस यानी ईविल पत्तों को खा रहे हैं, तो वो भी ईविल चीज़ें ही विल इंक्रीज इन नंबर। और उसमें फ्रूट भी डिसीट यानी धोखे का आ रहा है। तो इसमें रहने वाले जो पेड़ में पक्षी, जो पेड़ में रहने वाले पक्षी या जीव जंतु हैं, वो भी कैसे होंगे? वो भी ईविल ही होंगे, क्योंकि रेवन एक बर्ड है जिसको डेथ का सिंबल माना गया है। तो इस बर्ड ने अपने थिकेस्ट शेड में, यानी कि इस बर्ड ने अपने घने पत्तों का जो पूरा ऊपर से जो पत्तों का जो पेड़ है उसके बीच में इसने अपना शेड बनाया, अपना नेस्ट बनाया हुआ है। तो इस पेड़ में भी कैसे पक्षी रहेंगे? इस पेड़ में भी ईविल पक्षी ही रहेंगे। अगेन क्या हो रहा है? नेगेटिव इमोशंस इंक्रीज हो रहे हैं। The gods of the earth and sea sought through nature to find this tree, but their search was all in vain. There grows one in the human brain. तो इस पूरी धरती के, इन पूरे समुद्र के जितने भी गॉड्स हैं, जितने भी भगवान हैं, इन्होंने पूरे नेचर में इस ट्री को फाइंड करने की कोशिश करी, कोशिश करी, सर्च करने की कोशिश करी कि आखिर ये कौन सा अनोखा पेड़ है जो इतने ईविल, इतने बैड इमोशन से भरा हुआ है, तो आखिर हम भी तो देखें कि ये कौन सा पेड़ है। लेकिन जो उनकी खोज, उनकी जो सर्च थी, वो सब वेन में थी, यानी सब बेकार की गई, सब व्यर्थ गई। क्यों? क्योंकि ये पेड़ कहीं नेचर में आपको किसी जंगल में नहीं दिखेगा, जबकि क्योंकि ये पेड़ कहाँ ग्रो कर रहा है, कहाँ बढ़ रहा है? ह्यूमन ब्रेन में, यानी इंसान के दिमाग में। तो बेसिकली यहाँ ये बोला गया कि, कि एक जो इंसान का दिमाग होता है उसमें पॉजिटिव चीज़ें तो होती ही हैं, यानी यानी mercy, pity, peace and love, ये सब चीज़ें होती तो हैं, लेकिन धीरे धीरे इन क्वालिटीज़ की वजह से कुछ ऐसी सिचुएशंस बनती है लाइफ में जिससे नेगेटिव यानी कि इविल क्वालिटीज़ भी हमारे अंदर आने लगती है कि हम क्रूर बन जाते हैं, हम ह्यूमिलिएट करते हैं लोगों को, हम कहीं ना कहीं लोगों को नीचा दिखाते हैं, उनके आंसू देख के हमें दुख नहीं होता, मर्सी नहीं आती हमें, है ना। तो ये सारी चीज़ें कहाँ ग्रो हो रही है? हमारे इंसान के दिमाग में ग्रो हो रही है। तो ये सारी चीज़ें ह्यूमन ब्रेन को कंस्ट्रक्ट तो कर ही रही हैं, लेकिन उसके डाउनफॉल का भी रीज़न है। ओके, सो एक इंसान के दिमाग में ये सारी चीज़ें ग्रो होती हैं।
So summary. The poem The Human Abstract offers a closer analysis of the four virtues mercy, pity, peace and love. तो ये जो पोम है आपकी जिसका नाम है The Human Abstract, written by William Blake, okay, तो इस पोम में क्या बताया गया है, क्लोजर एनालिसिस दिया गया है फोर वर्च्यूज़ के बारे में। बताया गया है कि एक इंसान की लाइफ में फोर वर्च्यूज़, अगर हर इंसान की लाइफ में फोर वर्च्यूज़ होती हैं, यानी चार अच्छी क्वालिटीज़ होती हैं जो कि है mercy, pity, peace and love, यानी कि रहम करने की भावना, दया करने की भावना, पीस यानी शांति की भावना और लव यानी प्यार की भावना। और यही सब हम भगवान से मांगते भी हैं। That constituted both God and man. और ये जो चारों क्वालिटीज़ हैं, जो चारों वर्च्यूज़ हैं, ये भगवान की क्वालिटीज़ होती हैं। और जिस इंसान ने भगवान से इन क्वालिटीज़ को मांग ला और मांग लिया और अपने अंदर इन क्वालिटीज़ को इनकलकेट कर दिया, तो वो इंसान समझो भगवान समान है। और ये चीज़ हमने किस में सीखी थी? The divine image, यानी कि जो first part of the poem है उसमें हमने सीखा था। अदर देन दिस मैं आपको रेकमेंड करती हूँ कि अगर आपने first part of the poem की समरी एक्सप्लेनेशन अगर नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर देख के आइए, क्योंकि ये जो second part of the poem है द ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट, ये इससे रिलेटेड ही है। तो आप पहले वो पढ़िए एंड then इसके बाद आइए। तो ये चीज़ हमने डिवाइन इमेज में पढ़ी थी। The poet says that pity could not exist without poverty, that mercy would not be necessary if everyone was happy, that the source of peace is in fear, which gives us rise only to selfish loves. तो पोएट कहते हैं कि अगर दुनिया में पावर्टी यानी गरीबी नहीं होगी तो आप पिटी यानी दया किस पर करोगे? अगर इस दुनिया में सब कुछ खुश, सब लोग खुश होंगे, कोई दुखी नहीं होगा, तो आप मर्सी यानी रहम की भावना किस पर दिखाओगे? और peace, peace is source in fear, यानी जब लोगों में डर होता है, यानी म्यूचुअल डर होता है लोगों में, चलो ठीक है मेरा बुरा हो रहा है तो चलो उसका भी डर हो रहा है, अरे मेरा, मेरा अच्छा नहीं हो रहा उसका अच्छा हो गया, तो ये जो म्यूचुअल डर लोगों में है उससे कहीं ना कहीं लोगों में पीस आ रहा है, यानी मेरा बुरा हो रहा है तो उसका भी बुरा आ रहा है, तो लोगों में शांति है। और इससे क्या निकलता है, इससे सिर्फ क्या क्रिएट हो रहा है, सेल्फिश लव, यानी लोगों में अगर सिर्फ सेल्फिशनेस है, यानी अगर स्वार्थ वाला प्यार है तभी लोगों में पीस है। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे अपने फ्रेंड से आ, कोई कॉपी चाहिए एक दिन के लिए, तो मैं क्या बोलूँगी, अरे ये लो ये लो, आज टिफ़िन मैं तुम्हारे लिए लेके आई हूँ, प्लीज़ खाओ। क्यों? क्योंकि मैं इतना प्यार क्यों दर्शा रही हूँ उससे, क्यों जता रही हूँ? क्योंकि मेरा उसमें कुछ सेल्फिश लव उसमें इंक्लूडेड है, यानी मेरा, मेरा स्वार्थ उसमें कुछ जुड़ा हुआ है। ओके, तो जो पोम है वो ये डिस्क्राइब करती है कि कैसे क्रूअल्टी, क्रूअल्टी नाम का जो ईविल यानी क्रूरता नाम की जो ईविल क्वालिटी है, plants and waters at a tree in the human brain. The roots of the tree are humility, the leaves are mystery and the fruit is deceit. तो ये बोला जा रहा है कि एक इंसान के अंदर चार गुड क्वालिटीज़ होती हैं, वो होती है mercy, pity, peace and love, और इनकी वजह से ही ह्यूमन ब्रेन जो होता है, एक इंसानी दिमाग जो होता है, उसका कहीं ना कहीं डाउनफॉल होता है। क्यों? क्योंकि इन गुड क्वालिटीज़ की वजह से जो ईविल यानी बैड क्वालिटीज़ होती हैं वो जन्म लेती हैं। कैसी बैड क्वालिटीज़? क्रूरता यानी क्रूअल्टी, ह्यूमिलिटी यानी जब आप ये फील करने लगते हो कि हम दूसरों से बेहतर नहीं हैं कभी, या कभी भी बेहतर नहीं हो सकते, इस तरीके की क्वालिटी। तो ये जो क्रूरता होती है ये एक ऐसा पेड़ उगाती है जिसकी जड़ें ह्यूमिलिटी से भरी होती हैं। उस पेड़ की जो पत्तियां होती हैं वो मिस्ट्री यानी रहस्यमयी होती हैं, जिसको लोग समझने में इतना खो जाते हैं कि वो क्रूएल्टी देख ही नहीं पाते कि हमारे साथ क्रूरता हो रही है। और इतने ईविल और इतने बैड क्वालिटी वाले पेड़ का जो फ्रूट होगा, जो उसमें फल उगेंगे, वो भी डिसीट होंगे, यानी फ्रॉड से भरे होंगे, यानी धोखे से भरे होंगे, ताकि लोग जब जब उसे खाएं उन्हें उन्हें क्या मिले, सिर्फ धोखा ही मिले। The description of the tree in the poem shows how values like mercy, pity, peace and love become the breeding ground for cruelty. तो पोएम में जो डिस्क्रिप्शन था ट्री के बारे में, उससे ये पता चलता है कि कैसे ये जो चार गुड वैल्यूज़ है, mercy, pity, peace and love, इससे क्या जन्म ले रहा है, इससे जन्म ले रहा है क्रूएल्टी नाम का एक ईविल क्वालिटी। यानी अगर मेरे अंदर ये चार गुड क्वालिटीज़ हैं तो मैं मुझे किसी पे दया आ रही है, लेकिन मेरा उसमें स्वार्थ यानी सेल्फिश लव भी कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है, तो मैं क्या हो जाऊंगी, मैं उसको उस पर रहम नहीं खाऊंगी कि नहीं चलो मेरा तो फ़ायदा हो रहा है ना, तो मैं क्या हूँ, मैं क्रूर बन गई। अच्छी क्वालिटीज़ की वजह से मैं क्या बन गई, क्रूर, क्रूर यानी क्रूअल बन गई मैं। पोएट ये बताते हैं कि जो क्रूअल्टी है ना वो फॉल्स है, यानी गलत है एंड नोइंग पर्सन है, यानी एक ऐसा व्यक्ति क्रूअल्टी करता है, क्रूरता से बिहेव करता है, यहाँ जिसको पता है कि मैं गलत हूँ, उसको मालूम है कि मैं गलत हूँ, कि मैं किसी के साथ गलत करूँ। बेसिकली बेसिकली क्रूअल्टी को यहाँ पर उस शिकारी की तरह बोला गया है जो लोगों के साथ बुरा करके उनको झूठ बोल के फंसाता है और एक जाल बिछाता है लोगों से उन उनका फ़ायदा उठाने के लिए, चारा देता है जैसे लोगों को एक शिकारी अपने शिकार को पकड़ने के लिए, तो वो क्या कर रहा है, वो चारा दे रहा है और उनको क्या कर रहा है, उनको फंसाने की कोशिश कर रहा है। ठीक है। His tree flourishes on fear and weeping. अब ये जो ट्री है, जो क्रूअल्टी का पेड़ है, ये कैसे ग्रो होता है, कैसे बड़ा हो रहा है, फेयर एंड वीपिंग से। यानी जिस भी व्यक्ति के साथ क्रूअल्टी, क्रूरता हुई है, वो बेचारा हमेशा डर में जीता है कि अब मेरे साथ क्या होगा आगे, और वो बेचारा रोता है, और जब वो रोता है तो उसके आंसू कहाँ पड़ते हैं, ज़मीन पे, और ज़मीन से कैसा पेड़ उगेगा, अगेन जब ऐसा पेड़ उगेगा ज़मीन से जो क्रूअल इंसान की आंखों से निकला हुआ है, तो वो पेड़ भी नेगेटिव ही होगा। उसकी जड़ें किसकी होंगी, उसकी जड़ें होंगी ह्यूमिलिटी की, यानी कि उसकी जड़ें होंगी ह्यूमिलिटी की, मतलब यानी वो हमेशा अपने आप के बारे में यही फील करता रहेगा कि मैं कभी किसी से ज़्यादा अच्छा नहीं हूँ, किसी से बेटर नहीं हो सकता, हमेशा अपने आप को नीचे ही फील करेगा। उस पेड़ की जो पत्तियाँ होंगी, वो लीव्स जो होंगी, वो मिस्ट्री होंगी, यानी रहस्य से भरी होंगी, और ये घनी पत्तियाँ जो होंगी वो क्रूअल्टी को ऐसे ढाक देंगी कि इंसान सिर्फ रहस्य ढूंढने में लगा रहेगा और उनको क्रूअल्टी दिखाई ही नहीं देगी कि एक्चुअली हमारे साथ क्रूरता हो रही है। But this growth is not natural. और इस पेड़ की जो ये ग्रोथ हो रही है ये कोई नेचुरल चीज़ नहीं हो रही है। It does not reflect upon natural state of man. ये एक इंसान का नेचुरल स्टेट नहीं दिखा रहा है।
कि नॉर्मली एक इंसान कैसे ग्रो कर रहा है। तो ये जो ये बेसिकली ये जो ट्री क्या है, ये एक इंसान का दिखाया गया कि एक इंसान जिसके साथ क्रूअल्टी हुई है वो हमेशा नेगेटिविटी ही अपने निकालेगा, उसके साथ नेगेटिविटी हुई है तो वो नेगेटिव इमोशंस ही निकालेगा अपने साथ। जो ट्री है वो एसोसिएटेड विद डिसीट है, और ऐसे ये जो ट्री जिसकी पत्तियां मिस्टीरियस है, जिसकी जड़ें ह्यूमिलिटी की हैं, जो क्रूअल्टी से बना हुआ है, उस ऐसे पेड़ में फल फ्रूट्स कैसे आएंगे? डिसीट यानी फ्रॉड के ही, धोखे के ही फ्रूट्स आएंगे। और जो उसकी ब्रांचेज होंगी उसमें रेवन नाम की बर्ड रहेगी जो सिंबल ऑफ डेथ है, यानी कि इसमें पेड़ में रहने वाले जो पशु पक्षी होंगे वो भी कैसे होंगे, वो भी ईविल ही होंगे, यानी जो सिंबल ऑफ डेथ, डिस्ट्रक्शन, बर्बादी का जो सिंबल होंगे। तो रेवन एक ऐसी बर्ड है जिसको सिंबल ऑफ डेथ बोला जाता है, तो उसने भी अपना घोंसला बना के रखा हुआ है इस बर्ड की लीव्स के घने शेड में। और इसमें जो जीव जंतु हैं जैसे कैटरपिलर वगैरह, ये लोग क्या खाएंगी, ये लोग भी ये लीव्स ही खाएंगी। कैटरपिलर क्या खाती है, लीव्स खाती है, तो ये भी क्या खाएगी, ये भी ये ईविल चीज़ खाएगी। एंड अगेन कैटरपिलर को भी ईविल का ही सिंबल बोला गया है, या फ्लाई मक्खी को भी ईविल का ही सिंबल बोला गया है। तो इससे क्या हो रहा है, इससे चार पॉजिटिव चीज़ें यानी mercy, pity, peace and love, इन चारों से क्या आ, आ, जन्म ले रहा है, इन चारों से जन्म ले रही हैं नेगेटिव क्वालिटीज़ यानी क्रूअल्टी, ह्यूमिलिटी, मिस्टीरियसनेस, धोखा, fraud, deceit, all these things. और जब पोएम के हम एंड में आते हैं तो हम ये रियलाइज़ करते हैं कि जितना भी इंटायर डिस्क्रिप्शन हमने पढ़ा है शुरू से लेके आखिरी में पूरी पोएम में, has been a glimpse into the human mind, यानी हमें ये पता चलता है आखिरी में कि सारे देवी देवता, आखिरी में ये बताएगा कि सारे देवी देवता ढूंढने को निकलते हैं कि आखिर ऐसा अनोखा पेड़ कहाँ है। तो उनकी जो ये सर्च थी, उनकी जो ये खोज थी, वो वेन यानी व्यर्थ में जाती है। क्यों? क्योंकि वो जो पेड़ है, जो क्रूएल्टी का पेड़ है, वो और कहीं नहीं उग रहा बल्कि ह्यूमन माइंड में उग रहा है, यानी इंसान के अंदर ही ये सारी नेगेटिव क्वालिटीज़ हैं। The mental the mental experience जो इंसान एक्सपीरियंस कर रहा है अपने दिमाग में, वो पॉजिटिविटी भी कर रहा है और नेगेटिविटी भी कर रहा है। कई बार तो ये जो नेगेटिविटी है वो पॉजिटिविटी की वजह से होती है। दस जो पोएम है वो कमेंट कर रही है एक ऐसे ट्री पे जो ग्रो कर रहा है कहीं नहीं, अब इस नेचर में कहीं नहीं ग्रो कर रहा है ये पेड़, बट कहाँ ग्रो कर रहा है, सीक्रेटली चुपचाप एक ह्यूमन ब्रेन में ग्रो कर रहा है। यानी एक इंसान में के अंदर, एक इंसान के ब्रेन, उसके माइंड का जो डाउनफॉल होता है वो उसके अंदर पॉजिटिव वर्चूज़ की वजह से होता है। यानी कभी-कभी ये जो पॉजिटिविटी जो होती है हमारे अंदर वो नेगेटिविटी को जन्म देती है, और ऐसे करके एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे ये ग्रो करते जाते हैं। जैसे क्रूअल्टी से ह्यूमिलिटी, ह्यूमिलिटी से डिसीट, डिसीट से रेवन बर्ड, सारी ईवल चीज़ें एक के बाद एक सारी मल्टीप्लाई होती गई। So this was all about our poem. The summary आपको I hope समझ में आई होगी। आप first question, How are these two matched poems related to each other in content? How is the human being depicted in the Song of Innocence and how is he or she depicted in the Song of Experience? Do we find both aspects working in an average human being? तो अब ये जो आपकी पोएम नंबर थ्री है which is poems by Blake, William Blake, इसके अंदर two parts of the poem है। फर्स्ट है the divine image and second है द ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट। तो जो first part of the question है वो आपसे ये पूछ रहा है कि जो दो मैच्ड पोएम्स हैं, यानी दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेड है, द डिवाइन इमेज भी और द ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट भी, ये एक दूसरे से कैसे रिलेटेड है। फिर पूछा जा रहा है कि जो ह्यूमन बीइंग दिखाया गया है, डिपिक्ट करा गया है सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में, यानी कि द डिवाइन इमेज में, क्योंकि the divine image songs of innocence में से ही ली गई है। ओके, तो जो ह्यूमन बीइंग दिखाया गया है सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस यानी द डिवाइन इमेज में, और जो ह्यूमन बीइंग डिपिक्ट करा गया है यानी दिखाया गया है सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस में यानी द ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट में, तो वो दोनों कैसे हैं, दोनों एक दूसरे से अलग कैसे हैं? और क्या हमको do we find both aspects working in an average human being? ये जो दोनों एस्पेक्ट दिखाए गए हैं द डिवाइन इमेज और द ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट में, कि एक इंसान इसमें ऐसा होता है और इसमें ऐसा होता है, क्या हम एक एवरेज ह्यूमन बीइंग में इसको देख सकते हैं? आंसर देखते हैं। ये जो दो मैच्ड पोएम्स हैं the divine image and the human abstract, ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं। क्यों? क्योंकि जो दोनों पोएम्स हैं वो क्या कन्वे कर रही हैं, हमें क्या बताना चाह रही हैं? The figure of four virtues. दोनों ही पोएम्स हमें चार वर्च्यूज़ के बारे में बताती हैं, यानी वो गुड क्वालिटी के मॉरल स्टैंडर्ड्स जो भगवान के पास होते हैं और हम उनसे तोहफे में मांगते हैं, उनके बारे में बता रही हैं। और ये चार वर्च्यूज़ कौन सी हैं? Mercy, pity, peace and love, यानी कि रहम की फीलिंग इमोशन, दया का इमोशन, पीस यानी शांति का इमोशन, एंड लव यानी प्यार का इमोशन। जो स्पीकर है यानी जो आपके पोएट हैं, दोनों ही पोएम्स में सेम है विच इज़ विलियम ब्लेक, वो ये बताते हैं, डिपिक्ट करते हैं कि जो ह्यूमन बीइंग है as a figure of moral values having moral commitment to society with a bunch of virtues, यानी कि एक इंसान में मॉरल वैल्यूज़ यानी अच्छी क्वालिटीज़ होती हैं। क्यों? क्योंकि क्योंकि उसका एक मॉरल कमिटमेंट है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपनी सोसाइटी के लिए, और अगर आपको सोसाइटी के लिए काम करना है तो आपके अंदर ये बंच ऑफ वर्च्यूज़ यानी ये अच्छी क्वालिटीज़ का गुच्छा होना ज़रूर ज़रूरी है, क्योंकि तभी आप सोसाइटी के लिए, वेलफेयर के लिए कुछ कर पाओगे। और we can find both the aspects working in an average. हमें दोनों ही एस्पेक्ट, चाहे आप फर्स्ट पोएम के लो या सेकंड पोएम के लो, दोनों ही हमें एक एवरेज ह्यूमन बीइंग पर वर्क होते हुए दिखते हैं। As human is depicted as master of virtues, क्योंकि एक इंसान ही है जिसको मास्टर ऑफ वर्च्यूज़ बोला गया है, क्योंकि इंसान में सारी गुड क्वालिटीज़ होती हैं, कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर छुपी हुई होती हैं। क्यों? क्योंकि हम बच्चे हैं उस परमपिता परमेश्वर की, उस गॉड की। जब हमारे गॉड में ये चार वर्च्यूज़ हैं, हमारे पिता में ये चार वर्च्यूज़ हैं, तो हम बच्चों में भी वो वर्च्यूज़ होंगी। इसीलिए we are the master of these virtues.
Next, how would you explain the lines? अब ये चार लाइंस जो है आपकी पोएम की ही लाइंस हैं, आपको क्या करना है, उसे एक्सप्लेन करना है। लाइंस क्या है? For mercy has a human heart, pity a human face, and love the human form of divine, and peace the human dress. Answer देखते हैं। ये जो अबव लाइन्स है ये क्या डिस्क्राइब कर रही है? ये बता रही है वो चार वर्च्यूज, वो गुड चार मॉरल गुड स्टैंडर्ड्स के बारे में जो कि है mercy, pity, peace and love. और वो बताया जाता है कि ह्यूमन बीइंग इटसेल्फ यानी खुद इंसान ही ये वर्च्यूज़ है, क्योंकि इंसान के अंदर ये चार क्वालिटीज़ मौजूद होती है। हमें सिर्फ अपनी बुरी इमोशंस को यानी ग्रीड, एंगर, सैडनेस, उसको हटा के इनको बाहर निकालने की, ढूंढने की ज़रूरत है। इन अबव लाइन से जो पोएट है विलियम ब्लेक, वो कोशिश कर रहे हैं हमें ये बताने की कि how important is the virtues in human life that will make human life meaningful on earth. कि एक इंसान, एक ह्यूमन की ज़िंदगी में ये वर्च्यूज़ कितने इंपॉर्टेंट है, कितने ज़रूरी हैं और कैसे ये एक इंसान की लाइफ को, उनकी ज़िंदगी को मीनिंगफुल बनाता है, यानी कि कुछ मायने निकालता है धरती पर। क्यों? क्योंकि आपका धरती पर रहने के क्या मायने हैं, क्या इंपॉर्टेंस है, वो ये वर्च्यूज़ से ही आते हैं। एक ऐसा दिल जिसमें मर्सी है, यानी एक ऐसे इंसान का दिल जिसमें मर्सी है, यानी रहम की फीलिंग है। एक ऐसा चेहरा जो दूसरे गरीबों को देख के पिटी करता है, यानी कि रहम करता है, उनके ऊपर दया खाता है। और एक ऐसा डिवाइन लव, दैवीय प्यार जो भगवान से होता है, और पीस जो एक इंसान की ड्रेस होती है। The world will be colourful and life on earth will be beautiful for humans. तो एक ऐसा इंसान जिसके दिल में रहम है, चेहरे पे दया की भावना है, दिल में प्यार है, और वो इंसान पीस यानी शांति की हमेशा ड्रेस पहन के घूम रहा है। जैसे हम अपने कभी कपड़े नहीं उतारते, वैसे जो व्यक्ति पीस का कपड़ा पहनकर घूमता है, वस्त्र पहनकर घूमता है, वो किसी भी सिचुएशन में झगड़ा हो रहा है, लड़ाई हो रहा है, कभी भी अपना आपा नहीं खोता, वो हमेशा पीस एंड काम रहता है, पीसफुल एंड काम रहता है। तो ऐसे लोगों की जो लाइफ होती है दुनिया में, वो बहुत कलरफुल, बहुत रंगीन होती है, बहुत बढ़िया होती है और बहुत ब्यूटीफुल होती है, खूबसूरत लाइफ होती है। Next, how do mercy, pity, peace and love get distorted in the human brain? ऐसा क्या होता है इंसानी दिमाग में कि जो mercy, pity, peace and love, ये जो चारों वर्च्यूज़ हैं, ये कैसे डिस्टॉर्ट यानी कि थोड़ी देर के लिए गायब हो जाती है या क्लियर नहीं होती इंसान को, ऐसा कब होता है? तो जो वर्च्यूज़ हैं, जो है mercy, pity, peace and love, ये कभी-कभी ह्यूमन ब्रेन में डिस्टॉर्ट हो जाती है, यानी कि गा-, ख़त्म हो जाती है या फिर थोड़ी देर के लिए छुप जाती है। ये कब होता है? When there are divisions among human being based on caste, community और कलर। ये तब होता है जब एक इंसान जो होता है दूसरे लोगों से भेदभाव करने लगता है। किस बेसिस पे? कास्ट पे। हम अपर कास्ट के हैं, तुम लोअर कास्ट के हो। हम अपर कम्युनिटी के, हम लोग ब्राह्मण हैं, तुम लोग लोअर कम्युनिटी के हो, दलित हो, ये हो वो हो। कलर, हम गोरे हैं तुम काले हो। जब इस तरीके की नेगेटिविटी एक इंसान के दिमाग में आ जाती है ना, थोड़ी देर के लिए इंसान अंधा हो जाता है और ये सारी गुड वर्च्यूज़ कहीं ना कहीं दिमाग से डिस्टॉर्ट हो जाती है, यानी क्लैरिटी नहीं रहती इंसान को।
Then there will be no value virtues and all the evil powers come to act in human minds. और फिर क्या होता है, फिर ये जो वर्चूज़ होती हैं इनकी कोई वैल्यू, कोई महत्व नहीं रह जाता इंसानी दिमाग में, क्योंकि जितनी भी ईविल पावर्स यानी बुरे इमोशंस होते हैं, नेगेटिविटी के, ग्रीड, एंगर, सैडनेस, जलन की भावना, जेलसी, ये सब इंसानी दिमाग पर जैसे मानो छा जाते हैं। When there are divisions in society and all the virtues will be distorted in human brain. और फिर क्या होता है, इंसान धीरे धीरे जिस सोसाइटी में रहता है, जिस जगह रहता है, वहाँ पे डिवीजन करने लगता है। हम अपर क्लास के, हम गोरे, हम अपर कम्युनिटी के, हमारा क्रीड अच्छा है, इन सब चीज़ों में क्या करता है, डिवीजन कर देता है। और फिर क्या होता है, ह्यूमन ब्रेन में ये सारी वर्चूज़ जो है वो डिस्टॉर्ट हो जाती हैं, यानी कहीं ना कहीं ढक जाती हैं इन ईविल इमोशंस के द्वारा। Okay, next, Blake's poetry expresses one aspect of his multi-dimensional view of human experience, of mankind once whole and happy, now fallen into discord and tyranny, from which it must be rescued. Explain with reference to these two poems. ये जो विलियम ब्लेक की पोएट्री है, दोनों poetry, the divine image and the human abstract, दोनों ही क्या बता रही हैं कि एक ह्यूमन एक्सपीरियंस, एक इंसान अपने जीवन में क्या एक्सपीरियंस करता है, पूरे अपने जीवन काल में क्या अनुभव करता है, उसका एक मल्टी डायमेंशनल व्यू दे रही है। यानी हमको हर एस्पेक्ट बता रही है कि अच्छी वर्चूज़ होती है तो इंसान की लाइफ कैसी है, बुरे इमोशंस इंसान सोचता है तो लाइफ कैसी हो जाती है, सब कुछ बता रहा है। एक ऐसा व्यक्ति पहले बताया जा रहा है जो बहुत होल एंड हैप्पी है, बहुत खुश है, और फिर धीरे धीरे कैसे वो डिस्कॉर्ड और टायरनी में गिर जाता है। डिस्कॉर्ड और टायरनी यानी आर्ग्यूमेंट करने लगता है कि नहीं ये अच्छा ये बुरा। टायरनी यानी कि बहुत क्रूअल और अनफेयर यूज़ करता है अपनी पावर का, यानी क्रूर हो जाता है, अपनी ताकतों का गलत इस्तेमाल करने लगता है। और इससे हमें उस इंसान को क्या करना है, रेस्क्यू करना है, यानी सेव करना है, हमें बचाना है। क्यों? क्योंकि तुम इंसान हो, तुम में गुड क्वालिटीज़ हैं, तुम्हें भगवान ने वैसा भेजा है, तुम ये गलत क्वालिटीज़ के साथ अपने आप अपना जीवन काल बर्बाद नहीं कर सकते। तो हमें ये सारी चीज़ें, ये सारे पॉइंट्स दोनों पोएम्स के रेफरेंस से हमको क्या करनी है, एक्सप्लेन करनी है। आंसर देखते हैं। जो दो पोएम्स है, the divine image and the human abstract, ये हमें क्या एक्सप्लेन करती है, हमें वैल्यूज़ एक्सप्लेन करती है जो हेल्प करती है एक लिविंग बीइंग को, एक इंसान को, ताकि एक पीसफुल लाइफ वो जी पाए। यानी ये values mercy, pity, peace and love होना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि एक इंसान अपनी लाइफ पीसफुली जी पाए अच्छे से। कंपैशन टू अदर्स, दूसरे से कंपैशन करो, यानी पोलाइटली बात करो, उनके सिंपैथी दिखाओ। अगर उन वो लोग तकलीफ में, आप उनकी तकलीफ में खुद को फील करो कि अगर आप होते तो आपको कैसा लगता। तो दूसरों से कंपैशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Was the motto of human of mankind in early decades. तो जो पुराने डेकेड्स यानी पुराने ज़माने के जो मैनकाइंड थे, जो लोग थे, उनका एक ही मोटो था कि दूसरों से हमेशा कंपैशनेट रहे, हमेशा अच्छे से रहें।
And जो मैनकाइंड थे उस टाइम बहुत होल एंड हैप्पी रहते थे और इस वजह से वो लोग खुश भी रहते थे उन those periods यानी उस ज़मानों में। बट आज सिचुएशन बहुत बदल गई है पूरी तरीके से। आज क्या हो गया, आज इंसान बहुत सेल्फिश हो गया है, यानी स्वार्थी हो गया है, सिर्फ खुद के लिए सोच रहा है। और इस सेल्फिशनेस ने सब रूइन कर दिया है, सब बर्बाद कर दिया है। लोगों के बीच में जितना लव है, कंपैशन है ह्यूमन काइंड में, मैनकाइंड में, वो सब आज क्या हो गया है, रूइन हो गया है, यानी बर्बाद हो गया है। And no values and virtues are present in humans today. और इस वजह से इंसानों में कोई वैल्यूज़, कोई वर्च्यूज़, कोई गुड मॉरल हाई स्टैंडर्ड्स आज कुछ भी प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी सब अच्छी चीज़ें ढक गई हैं सेल्फिशनेस के अंदर या क्रूअल्टी यानी क्रूर बिहेवियर के अंडर। जो सेल्फिश मोटिव है, यानी एक इंसान का सेल्फिश मोटिव है कि भाई मैं स्वार्थी हूँ, अपने स्वार्थ के लिए कुछ भी कर सकता हूँ, पर्सनल गेन यानी मेरे पर्सनल बेनिफिट, मेरा फ़ायदा जिसमें होगा मैं वही चीज़ करूँगा। और आज की नई जनरेशन का मानो जैसे ये स्लोगन यानी नारा बन गया है कि सेल्फिश मोटिव और पर्सनल गेन जहाँ हो वहीं पे रहो। और इस चीज़ को रेस्क्यू करना, बचाना बहुत इंपॉर्टेंट है। उस इंसानों को जो ऐसा सोच रहे हैं उनको बचाना बहुत इंपॉर्टेंट है। और यही मेंशन करा गया है पोअम्स में बाय इम्प्लांटिंग वर्चूज़, क्योंकि पोअम में यही समझाया गया है कि आप अपने अंदर ये वर्चूज़, ये गुड क्वालिटीज़ को इम्प्लांट करो। कौन सी virtues? Mercy, pity, peace and love को in the hearts of young generation. तो आज की जो नई जनरेशन है उनके दिलों में ये वैल्यूज़, ये वर्चूज़ जब तक नहीं आएंगी तब तक उनको बचाया नहीं जा सकता है। उनको सिखाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Question, question number 1, who is the poet of the poem the divine image? तो जो आपकी जो पोअम है जिसका नाम है द डिवाइन इमेज, इसके पोएट यानी कि इसके कवि कौन है? आपके सामने 4 ऑप्शंस गिवन रहेंगे, ए बी सी डी। आपको जो ऑप्शन सही लगता है, जो लगता है ये मोस्ट अप्रोप्रिएट या मोस्ट करेक्ट ऑप्शन है, आपको उसे करना है एक टिक मार्क। अब अगर आपने मेरे इस पोएम के एक्सप्लेनेटरी वीडियोस देखे होंगे, समरी के वीडियोस देखे होंगे, या एक बार भी गलती से बुक खोल के देखी होगी, सो विद इन अ सेकेंड आप मेरे इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। सो ऑप्शंस देख लेते हैं फिर भी। A William Shakespeare, B W B Yeats, C William Blake या D William Wordsworth. So clearly अगर आपने मेरे वीडियोस देखे हैं सो विद इन अ सेकेंड आप आंसर कर दोगे, which is option number C William Blake. So option C is the right option और यही पोएट है हमारी पोएम द डिवाइन इमेज के। Okay, next, what are the 4 virtues mentioned in the poem? Virtues का मीनिंग समझो पहले, वर्चूज क्या होता है? वर्चूज मतलब हाई मॉरल स्टैंडर्ड्स की जो गुड क्वालिटीज़ होती हैं, वो कोई भी गुड क्वालिटी जिनका हाई मॉरल स्टैंडर्ड होता है उसे हम वर्चूज कहते हैं, यानी अच्छी आदतें। ओके, तो पोएम में 4 वर्चूज यानी 4 गुड क्वालिटीज़ के बारे में मेंशन किया गया है, तो वो 4 गुड क्वालिटीज़ कौन सी हैं? ऑप्शन देखते हैं। A mercy, pity, peace and love, B mercy, pity, peace and violence, C honesty, pity, peace and anger, या D honesty, pity, peace and greed. So honesty एक वर्च्यू तो है लेकिन पोएम में मेंशन नहीं है। पिटी है, पीस है और ग्रीड यानी लालच, ये तो बुरी आदत है, तो गुड क्वालिटी कैसे हुई? तो ये तो वैसे भी नहीं हो सकती, तो ये ऑप्शन that means cancel होता है। अगेन ऑनेस्टली दिया नहीं है, पिटी दिया था, पीस दिया था, और एंगर क्या है? एंगर एक बैड क्वालिटी, गुस्सा करना एक बुरी आदत है, तो ये भी नहीं है, that means ये ऑप्शन भी कैंसिल होता है। मर्सी, पिटी, पीस दिया, लेकिन वायलेंस क्या होता है? लड़ाई झगड़ा, मार, हिंसा, तो ये तो एक बैड क्वालिटी है, तो that means ये ऑप्शन भी नहीं है, which means mercy, pity, peace and love यानी कि रहम करने की आदत, दया करने की आदत, पीस यानी काम रहने की आदत, और लव यानी प्यार की जो, अ, प्यार जो लोगों ने आपस में एक दूसरे में बांटा हुआ है उसकी आदत। सो यही चार वर्च्यूज़ हैं जिसके बारे में पोएम में बात की गई है और यही इसी के ऊपर पूरी पोएम आपकी रिवॉल्व करेगी। So option number A is the right option to this question. Next, how according to the poet one can become divine? हमारे पोएट विलियम ब्लेक के मुताबिक कोई भी व्यक्ति डिवाइन कैसे बन सकता है? डिवाइन यानी दैवीय कैसे बन सकता है, यानी कि खुद भगवान बराबर कैसे बन सकता है या स्पिरिचुअली गॉड से कैसे कनेक्ट हो सकता है। तो ऑप्शंस देखते हैं। A, by becoming a priest, अगर वो पुजारी बन जाए, तो प्रीस्ट बन जाए तो ऐसा पॉसिबल है? डजेंट मैटर आप पुजारी बन जाओ, प्रीस्ट बन जाओ, मौलवी बन जाओ, लेकिन अगर आपके अंदर mercy, pity, peace and love की क्वालिटीज़ नहीं है तो आप डिवाइन नहीं बन सकते। By imbibing virtues of delight, virtues of delight यानी mercy, pity, peace and love, ये चारों वर्च्यूज़ जो कि डिलाइट यानी खुशी देती हैं, अगर आपने ये अपने अंदर इम्बाइब कर ली, ये अपने अंदर आपने समा ली, तो आप समझो भगवान के बराबर ही हो गए, क्योंकि ये चार क्वालिटीज़ खुद भगवान में होती हैं। ओके, तो yes, this option is the right option to this question. और भी देख लेते हैं। By becoming rich, very rich, अगर आप बहुत पैसे वाले अमीर रिच बन गए तो क्या पॉसिबल है आप डिवाइन हो? कितने ही पैसे वाले आप बन जाओ, लेकिन अगर आप में ये वर्च्यूज़ ऑफ डिलाइट, ये चार क्वालिटीज़ नहीं है आपके अंदर, that means आपका पैसा किसी काम का नहीं है और आप डिवाइन नहीं हुए, तो ये ऑप्शन भी नहीं। D, none of the above यानी ऊपर दिया गया कोई भी ऑप्शन नहीं, तो ये तो वैसे भी पॉसिबल नहीं है, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है, which is option number B. Next, how do virtues of delight get distorted in human brain? ये जो वर्च्यूज़ ऑफ डिलाइट है यानी कि जो चार qualities mercy, pity, peace and love जो खुशी देती हैं हमें, ये एक ह्यूमन ब्रेन, एक इंसान के दिमाग में डिस्टॉर्ट कैसे हो जाती है, यानी कि ख़त्म कब होने लगती हैं या कब इंसान इन वर्च्यूज़ को लेके क्लियर नहीं होता। तो ऑप्शंस देखते हैं। When evils like cruelty take control of human beings, जब ईविल्स यानी बुरी आदतें जैसी क्रूअल्टी यानी क्रूरता वाली बुरी आदत एक इंसान के दिमाग पर बैठ जाती है, तब इंसान इन वर्च्यूज़ ऑफ डिलाइट से कहीं डिस्टॉर्ट होता है यानी कटने लगता है। यस।
When evils like selfishness take control of human beings, जब बुरी आदत जैसे सेल्फिशनेस यानी कि स्वार्थी होना, सिर्फ अपने बारे में ही सोचना, जब ये सब चीज़ें इंसान के दिमाग पे चढ़ने लगती है तो इंसान इन अच्छी क्वालिटीज से दूर होने लगता है, यस डिस्टॉर्ट होता है। When evils like revenge take control of human beings, जब इंसान के दिमाग पर बुरी आदत जैसे कि रिवेंज यानी बदले की भावना कि मुझे उससे बदला लेना है, इस तरीके की बुरी आदतें जगह लेने लगती हैं इंसान के दिमाग में, तो ये जो वर्च्यूज़ ऑफ डिलाइट है यानी जो अच्छी क्वालिटीज़ है वो डिस्टॉर्ट होने लगती हैं यानी दूर होने लगती हैं। तो येस ये भी एक राइट ऑप्शन है, which means option number D all of the above यानी ऊपर दिए गए सारे ही ऑप्शन सही है, which means option number D is the right option to this question. Next, according to the poet who is our dear father? Poet William Blake के मुताबिक हमारे डियर फादर कौन है, यानी हमारे परम पिता कौन है? सो ऑप्शन है ए गॉड, क्या भगवान परम पिता परमेश्वर हैं हमारे, वही हमारे गॉड हैं, फादर हैं। बी विलियम ब्लेक, जो हमारे poet William Blake. C our biological father, यानी वो पिता जिन्होंने हमें जन्म दिया है, हमारे बायोलॉजिकल फादर। या D both A and B. So सबसे पहले तो मैं बता दूं, यस हमारे जो डियर फादर हैं, हमारे जो फादर हैं, आप बोलोगे जिन्होंने हमें पैदा किया है, हमारे बायोलॉजिकल फादर, वो हमारे फादर हैं, वो तो हैं, लेकिन हम पोएम के मुताबिक हमारे परम पिता कौन है, ऑल माइटी गॉड फादर कौन है, वो गॉड है। हमारे बायोलॉजिकल फादर तो हैं ही है, लेकिन पोएम के मुताबिक हमारे डियर गॉड हमारे फादर हैं, क्योंकि वो हम भगवान ने हम सबको पैदा किया है, हम उनके बच्चे हैं और वही हमारे परम पिता परमेश्वर हैं। विलियम ब्लेक तो पोएट हैं तो ये हो नहीं सकता। और ए एंड बी, भाई ए तो है लेकिन बी नहीं है, which means option number D भी नहीं हो सकता। That means option A is the right option to this question. Next, according to Blake where does God dwell? हमारे पोएट विलियम ब्लेक के मुताबिक भगवान कहाँ ड्वेल करते हैं, यानी कहाँ लिव, कहाँ रहते हैं, ऐसी कौन सी जगह है जहाँ भगवान रहते हैं? ऑप्शन देखते हैं, ए इन द स्काई, आसमान में रहते हैं क्या? B in the people in whom virtues of delight dwell, उन लोगों के अंदर जिनके अंदर वर्च्यूज ऑफ डिलाइट रहती है, यानी उन लोगों के अंदर जिनके अंदर mercy, pity, peace and love की भावनाएं भरी हुई हैं, उन लोगों के अंदर भगवान बसते हैं, भगवान रहते हैं। तो yes, according to the poet this is the right option. Sky में भगवान ने किस, किसी ने भी स्काई में भगवान को देखा नहीं है, आज तक किसी ने भगवान को नहीं देखा। यस, तो भगवान कहाँ है? उन लोगों, इन इंसानों के अंदर जहाँ पर अच्छी क्वालिटीज़, वर्चूज ऑफ डिलाइट है, समझो वो लोग भगवान बराबर ही हैं। In the temple, in the mosque, या मंदिरों में, मस्जिदों में भगवान रहते हैं, वहाँ पर सिर्फ उनकी मूर्तियाँ रखी जाती हैं और सिर्फ इबादत करी जाती है, लेकिन किसी ने एक्चुअली भगवान को नहीं देखा। तो भगवान कहाँ है? हम इंसानों के अंदर ही हैं जिनके अंदर ये वर्चूज ऑफ डिलाइट है, which means option number B is the right option to this question.
Next, which virtue of delight has been compared to human dress? कौन सी वर्च्यू ऑफ डिलाइट, चार वर्च्यूज ऑफ डिलाइट थी, mercy, pity, peace and love, इन चारों में से कौन सी वर्च्यू ऑफ डिलाइट को कंपेयर किया गया है, तुलना की गई है इंसानों की ड्रेस से, यानी इंसानों के वस्त्रों से, कपड़ों से। ऑप्शंस देखते हैं, A mercy, B pity, C peace या डी लव। तो यहाँ बोला गया है क्लियरली पोएम में कि पीस जो है वो ह्यूमन की ड्रेस है, यानी वो व्यक्ति जो हमेशा पीस में रहते हैं, शांत रहते हैं, काम रहते हैं, वो हमेशा समझो उ-, उ-, वो उन लोगों ने हमेशा अपना पीस को एज अ ड्रेस वेयर करके रखा है, क्योंकि पीस इज ह्यूमन ड्रेस। ऐसे लोग अपना पीस हमेशा पहन के घूमते हैं, यानी कभी नहीं उतारते। जैसे लोग अपने कपड़े कभी नहीं उतारते, वैसे उसी तरीके से ये लोग अपना पीस यानी अपना काम, अपना शांत, शांति का जो इनका नेचर है, इनका स्वभाव है, वो कभी नहीं उतारते, कभी किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते। अगर वो उस माहौल में भी होते तो भी वो पीसफुली ही रिएक्ट करते हैं। So option number C peace is the right option. Mercy यानी रहम करना, जब किसी को आप तकलीफ में देखते हो तो आप रहम करते हो, यहाँ पे ह्यूमन ड्रेस का कोई लेना देना नहीं है। पिटी मतलब दया करना, अगर कोई गरीब व्यक्ति आपको दिख रहा है तो आपको दया आ रही है, तो यहाँ पर भी ड्रेस का कोई लेना देना नहीं है। और लव वहाँ होता है जहाँ पर, जहाँ पर आपसी प्यार होता है, जब ये सब चीज़ होती हैं तब लव होता है। तो यह, यहाँ पे ह्यूमन ड्रेस की कोई बात नहीं है, which means option number C peace is the right option to this question. Next, what do we pray for in distress? जब भी हम इंसान डिस्ट्रेस में होते हैं, यानी तकलीफ में होते हैं, परेशानी में होते हैं, तो हम भगवान से किस चीज़ के लिए प्रेयर करते हैं? Options A mercy and pity, हम भगवान से बोलते हैं भगवान हम पर मर्सी करो, पिटी करो, यानी हम पर रहम करो, हम पर दया करो, हमारी प्रॉब्लम्स को दूर करो। Yes. B peace and love, आप भगवान से प्रेयर करते हो कि भगवान हमारी लाइफ में पीस आए, शांति भ-, शांति आए और लव आए, जिससे लड़ाई झगड़े तकलीफ परेशानी कम हो। Yes. C love and hatred, और आप भगवान से बोलते हो लव दो और हेट्रेड यानी नफरत भी दो, प्यार और नफरत दो, तो नफरत आप कभी नहीं मांगते क्योंकि ये तो ईविल क्वालिटी है, बुरी आदत है। D both A and B, यानी ऑप्शन ए एंड बी दोनों, तो yes option D is the right option क्योंकि ए एंड बी दोनों सही है। Mercy, pity, peace and love, यही चार क्वालिटीज आप भगवान से मांगते हो पूजा में, प्रेयर में, जब भी आप परेशानी में होते हो। तो option number D is the right option to this question. Next, what is not God gifted virtue? अब गॉड से आप जब पूजा करते हो तो भगवान गिफ्ट में आपको चार वर्च्यूज देते हैं, which is mercy, pity, peace and love. यही इंसान भी उनसे मांगते हैं। लेकिन इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा option God gifted virtue, virtue नहीं है, यानी भगवान द्वारा तोहफे में दी गई अच्छी क्वालिटी नहीं है। ऑप्शंस देखते हैं, ए ग्रीड यानी लालच की भावना, बी लव यानी प्यार, सी पीस यानी शांति, या डी मर्सी यानी रहम। तो लव, पीस और मर्सी तो हमें पता है कि ये गुड वर्च्यू ऑफ क्वालिटी, लेकिन भगवान कभी भी आपको गिफ्ट में ग्रीड की क्वालिटी नहीं देंगे कि भग ठीक है तो मैं लालची बनाता हूँ, मैं तुम लालची बनना चाह रहे हो तो मैं बनाता हूँ, ऐसा कभी भगवान नहीं बोलते। So option number A greed is the right option to this question.
Next, when God gives the virtues of delight to his children then people are dash in return. जब लोग परेशानी में होते हैं तो भगवान से वर्चूज ऑफ डिलाइट यानी mercy, pity, peace and love पूजा में मांगते हैं और बोलते हैं कि हमारी तकलीफ, हमारी डिस्ट्रेस को दूर कर दो। और जब भगवान अपने बच्चों को, हम इंसान कौन है, उनके बच्चे ही तो हैं, तो जब भगवान गिफ्ट में अपने बच्चों को वर्चूज ऑफ डिलाइट देते हैं यानी mercy, pity, peace and love देते हैं जिससे लोगों को खुशी मिलती है, तो जो लोग होते हैं फिर रिटर्न में भगवान को क्या देते हैं? ऑप्शंस देखते हैं। ए होपफुल, होपफुल उम्मीदवार होते हैं क्या वो? नहीं, उम्मीद तो तब करते हैं जब तक गिफ्ट नहीं मिलता। अब गिफ्ट मिल गया है तो उम्मीद क्यों करेंगे? बी थैंकफुल, क्या वो भगवान से थैंकफुल हैं? Yes, they are very thankful, they are very grateful कि thank you भगवान, आपने हमारी इच्छाओं को पूरा किया और हमारी लाइफ को अच्छा बनाया। तो yes, they are thankful. Heartless यानी बिल्कुल बेदिल हो जाते हैं, बिल्कुल भगवान को thank you भी नहीं बोलते, तो ऐसा कोई नहीं करता, सब लोग thank you ज़रूर बोलते हैं जैसे ही उनकी तकलीफ कोई दूर होती है। D none of the above यानी ऊपर दिया गया कोई भी ऑप्शन नहीं, तो ये हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि एज पर दी पोएम हमें हमारा आंसर मिल गया है, which is option number B, thankful. Next, what is the theme of the Divine Image by William Blake? जो हमारी पोएम है जिसका नाम है the divine image, जिसको विलियम ब्लेक ने लिखा है, इस पोएम की थीम क्या है, यानी बेसिकली ये पोएम है किस बारे में? तो ऑप्शन देखते हैं। A humankind's relationship with God, humankind यानी हम इंसानों का रिलेशनशिप गॉड से कैसा होना चाहिए वो। B humankind's relationship with animals, हम इंसानों का रिलेशन जानवरों के साथ कैसा होना चाहिए वो। C humankind's relationship with planets, हम इंसानों का दूसरे प्लैनेट्स यानी दूसरे ग्रहों से कैसा रिलेशनशिप होना चाहिए वो। या D all of the above यानी ऊपर दिया गया सारे ही ऑप्शन। तो इंसानों का और जानवरों का रिलेशनशिप इस पोएम में नहीं बताया और ना ही इस पोएम की ऐसी कोई थीम है और ना ही प्लैनेट्स और इंसानों का कोई रिलेशनशिप बताया गया है। यहाँ तो ये बताया जाए कि जो गॉड है उनके अंदर ये चार क्वालिटीज़ होती हैं, mercy, pity, peace and love, ये वर्चूज ऑफ डिलाइट। और भगवान से जब हम पूजा में, प्रेयर में सब मांगते हैं तो भगवान हमें भी देते हैं, और जब हम अपने अंदर ये गुड क्वालिटीज़ को इनकलकेट कर लेते हैं तो हम भी भगवान समान हो जाते हैं। और दूसरे वो व्यक्ति जिनके अंदर ये क्वालिटीज़ है वो भी भगवान समान है, जिससे हमें आपस में प्रेम और प्यार बना के रखना है, शांति बना के रखनी है। क्योंकि जहाँ भगवान के बच्चों में आपस में प्रेम प्यार है, समझो भगवान भी वहीं ड्वेल करते हैं, वहीं रहते हैं। Okay, that means option number A is the right option. All of the above हो नहीं सकता क्योंकि ये दोनों नहीं है, तो ऑप्शन डी भी नहीं, which means option A is the right option to this question. Let's begin with our first question. Question number 1, who is the poet in the poem The Human Abstract? ये जो आपकी पोएम है जिसका नाम है the human abstract, उसके पोएट यानी कि कवि कौन है? आपके सामने 4 ऑप्शंस गिवन है। जो ऑप्शन आपको लगता है सही है या मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है उसे आपको करना है एक टिक मार्क।
और अगर आपने मेरे एक बार भी समरी के वीडियोस, एक्सप्लेनेटरी वीडियोस या गलती से एक बार भी अपनी एनसीईआरटी बुक खोल के देख ली होगी तो आप विद इन अ सेकंड मेरे इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। ऑप्शन देख लेते हैं। A William Wordsworth, B William Blake, C W B Yeats या D William Shakespeare. So clearly ये जो पोएम है वो option number B William Blake ने लिखी है। So option B is the right option to this question. Book पढ़िए, वीडियोस देखिए, आंसर पाइए। Okay, next question, if we did not make somebody poor, what will not be left? अगर हम इस दुनिया में किसी को पुअर यानी गरीब नहीं बनाएंगे तो इस दुनिया में क्या नहीं बचेगा? यानी अगर गरीब है तो ये चीज़ है, और अगर गरीबी नहीं है तो फॉल क्वेश्चन मार्क वाली चीज़ नहीं है। ऑप्शन देख लेते हैं। ए पिटी यानी दया की भावना, बी लव यानी प्यार, सी डिस्ट्रेस यानी मुश्किलें परेशानियां, या डी हैप्पीनेस यानी कि खुशी। तो बेसिकली ये जो लाइन है आपकी पोएम की लाइन है, उसमें बोला गया है कि अगर इस दुनिया में पुअर नहीं हुए यानी गरीब नहीं हुए तो आप दया किस पर करोगे? आप दया किस पर करोगे? तो गरीबी नहीं तो दया भी नहीं, which means option number A pity यानी दया is the right option to this question. अगर गरीबी नहीं होगी तो और क्या नहीं होगा? दया भी नहीं होगी। तो पिटी क्या है? पिटी एक तरीके की वर्च्यू है, एक गुड मॉरल स्टैंडर्ड है। So option number A is the right option to this question. Next, which word depict emotions? कौन से ऐसे वर्ड्स हैं ऑप्शंस में जो इमोशंस यानी भावनाएं डिपिक्ट करते हैं, दर्शाते हैं? अब वो कोई सी भी भावनाएं, कोई से भी इमोशंस हो सकते हैं, गुड या बैड, कोई से भी। ऑप्शंस देखते हैं। ए क्रूअल्टी यानी क्रूरता, बी डिसीट, डिसीट का मतलब होता है फ्रॉड यानी जब आप किसी के साथ धोखा करते हो, तो ये कोई इमोशन नहीं है, ये तो आप किसी के साथ गलत कर्म कर रहे हो। फ्रॉड यानी आप कोई वर्ब है ये, तो ये ऑप्शन तो वैसे भी नहीं हो सकता। सी पिटी यानी किसी पे दया की भावना, या D both A and C. तो यस, क्रूएल्टी यानी जब आप क्रूर हो तो ये एक तरीके का आपका इमोशन है, और पिटी भी आपका एक इमोशन है यानी जब आप किसी पर दया कर रहे हो। बस फर्क इतना है कि ये एक नेगेटिव इमोशन है और पिटी एक पॉजिटिव इमोशन है। तो ए और सी दोनों ही सही है, which means in combination option number D is the right option to this question. इसका मतलब यह है कि एक इंसान में पॉजिटिव इमोशंस तो होते ही होते हैं और नेगेटिव भी होते हैं। अगर आपने पोएम का एक्सप्लेनेशन देखा होगा तो आपको समझ में आएगा कि पॉजिटिव से नेगेटिव इमोशंस कैसे जन्म लेते हैं। Next, what does cruelty do? जो क्रूएल्टी है यानी जो क्रूरता है, जो ये एक नेगेटिव इमोशन है, ये क्या करता है? Options A, it plants the tree of evil in the human brain. क्रूरता एक ऐसा नेगेटिव इमोशन है जो एक इंसानी दिमाग में गलत यानी बुरी चीज़ों का, ईविल चीज़ों का एक पेड़ उगाता है यानी ग्रो करता है।
Option B, it plants the tree of positivity in human brain. Cruelty जो खुद ही एक नेगेटिव इमोशन है, ये एक ह्यूमन ब्रेन, एक इंसानी दिमाग में पॉजिटिविटी यानी अच्छाई का पेड़ कैसे उगा सकता है? तो ये ऑप्शन तो वैसे भी कैंसिल हो जाता है। It spreads happiness everywhere. क्रूरता हर जगह हैप्पीनेस यानी खुशहाली फैलाती है, तो दिस इज इम्पॉसिबल। जहाँ क्रूरता है वहाँ लोगों में दुख है, तकलीफ है, परेशानी है, खुशी कभी भी नहीं हो सकती। D none of the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. इंसानी दिमाग में जो क्रूएल्टी, क्रूरता का नेगेटिव इमोशन है, एक बुरी चीज़ों का पेड़ उगाता है, क्योंकि जहाँ क्रू-, क्रूएल्टी होती है वहाँ पर दुख, दर्द, आंसू होते हैं, वहाँ पे ह्यूमिलिटी की फीलिंग होती है, यानी कि लोग अपने आप को दूसरों से बेहतर कभी समझ नहीं पाते, वहाँ पे एक से बढ़कर एक नेगेटिव चीज़ें बढ़ती जाती हैं, स्प्रेड होती चली जाती है। So option number A is the right option to this question. Next, which two insects are mentioned in the poem? आपकी पोएम में कौन से दो इंसेक्ट्स यानी कीड़े मेंशन करे गए हैं? ऑप्शंस देखते हैं। ए बटरफ्लाई एंड फ्लाई, क्या बटरफ्लाई तितली या फ्लाई, फ्लाई यानी कि मक्खी। बी स्पाइडर एंड फ्लाई यानी मकड़ी या फिर मक्खी। सी कैटरपिलर एंड फ्लाई यानी इल्ली या फिर मक्खी, या एंट एंड फ्लाई यानी कि चींटी या फिर एक फ्लाई। तो क्लियरली आपकी पोएम में दो इंसेक्ट्स को मेंशन करा गया है which is caterpillar and fly. दोनों ही ईविल यानी बैड का सिंबल है। और बताया जाता है कि जो ह्यूमिलिटी का ट्री है पोएम में, उस पर पत्ते यानी लीव्स किसके आ रहे हैं? मिस्ट्री के, रहस्य के, जो पूरा क्रूएल्टी को ढक देते हैं और इंसान इसको खोजने में इतना बिजी हो जाता है कि इंसान को समझ ही नहीं आता कि हमारे साथ क्रूएल्टी हो रही है। अब ये जो कैटरपिलर हैं, ये जो इंसेक्ट्स हैं, ये क्या खाते हैं? ये वो पत्ते ही खाएंगे, यानी वो मिस्ट्री के पत्ते खाएंगे। तो क्या हो रहा है, एक ईविल चीज़ से दूसरी, दूसरी से ईविल चीज़ बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि ये कैटरपिलर सर्वाइव करते हैं लीव्स पर, और जब ये नेगेटिव लीव्स खाएंगे तो वो जिंदा रहेंगे और बच्चे पैदा करेंगे, जिससे ब्रीडिंग करते करते नेगेटिविटी बढ़ती चली जाएगी। So option number C, caterpillar and fly is the right option to this question. Next, and mutual fear brings dash, fill in the blank from the poem. ये जो आपकी लाइन है ये आपकी पोएम की ही लाइन है और आपको ये ब्लैंक फिल करना है, भरना है। लाइन है and mutual fear brings dash. जो म्यूचुअल फेयर है यानी जो लोगों में आपसी डर है, वो क्या लेकर आता है? ऑप्शन देखते हैं। ए मर्सी यानी रहम की भावना, बी पिटी यानी दया की भावना, सी पीस यानी शांति की भावना, या डी लव यानी प्यार की प्यार की feeling. So as per the poem, and mutual fear brings peace.
जब लोगों में म्यूचुअल फेयर होता है, आपस में डर होता है, कॉमन डर होता है, तो उससे लोगों के मनों में शांति आती है। कैसे? अगर मेरा बुरा हो रहा है और मेरे दोस्त का भी बुरा हो रहा है तो मुझे पीस मिलेगा, शांति मिलेगी, ठीक है कि मेरा बुरा हो रहा है, चलो उसका भी बुरा हो रहा है, तो यह ये क्या है, ये मेरे, ये मुझे पीस दे रहा है, शांति दे रहा है। जब तक मेरा सेल्फिश लव यानी मेरा स्वार्थ किसी से जुड़ा नहीं हुआ है तब तक मैं उसका अच्छा नहीं सोचूंगी, जब तक मेरा सेल्फिश यानी मेरा स्वार्थी व्यवहार जुड़ा नहीं हो। तो पीस कब है? जब म्यूचुअल फेयर है, ठीक है, उसका बुरा हो रहा है, उस मेरा बुरा हो रहा है तो उसका भी हो, मैं मेरे पैसे ख़त्म हो रहे हैं तो उसके भी चलो पैसे ख़त्म हो रहे हैं। तो जब हम ऐसा सोचते हैं तो क्या हो रहा है, लोगों के मन में शांति है, एक तरीके का पीस है। तो अगेन ये क्या है, एक नेगेटिव इमोशन है। So option number C, peace is the right option to this question as per your poem. Next, the tree having the roots of humility will always bears the fruit of dash. जो ट्री, पोएम में जो आपको ट्री बताया गया कि जो एक ऐसा पेड़ जिसकी रूट्स, जिसकी जड़ें ह्यूमिलिटी की हैं, यानी जिस, जिस इंसान में हमेशा से ये फीलिंग आई हुई है कि मैं दूसरों से बेहतर कभी नहीं बन सकता, तो ऐसा इंसान कौन से फ्रूट्स बेयर करेगा, यानी कि जो ऐसा ट्री है वो कौन से फ्रूट, कौन से फल देगा आपको, कौन से फल देगा। सो the options है ए डिसीट के, डिसीट का मतलब होता है फ्रॉड, क्या ऐसा पेड़ आपको फ्रॉड यानी धोखे के फल देगा। बी स्वीट टेस्ट, बहुत मीठे फ्रूट्स देगा। सी डिविनिटी यानी कि गॉड से आपको कनेक्ट करेगा, आपको दैवीय फील कराएगा, स्पिरिचुअली गॉड से कनेक्टेड फील करेगा। या D all of the above, ऊपर दिए गए सारे ऑप्शंस। तो जो पेड़ ह्यूमिलिटी का है यानी नेगेटिव इमोशन से भरा हुआ है तो उसमें पॉजिटिव चीज़ कभी भी नहीं आएगी, यानी उसमें ना ही आपको कोई स्वीट टेस्ट मिलेगा, ना ही डिविनिटी, यानी ना ही आप इसमें गॉड से कनेक्टेड रहोगे। और क्योंकि ये दोनों ऑप्शंस है नहीं तो ऑल ऑफ the above भी नहीं होगा, यानी कि जो पेड़ ह्यूमिलिटी के जिसकी रूट्स हैं, मिस्ट्री के पत्ते हैं, क्रूएल्टी उसके नीचे ढका हुआ है, कैटरपिलर और फ्लाई जैसे नेगेटिव इंसेक्ट्स उसमें, अ, उसके, अ, लीव्स को फीड करके इंक्रीज हो रहे हैं, तो उसमें फल भी कैसे आएंगे, फल भी धोखे के ही आएंगे, डिसीट के ही आएंगे, जिनको लोग खाते हैं और हर बार धोखा मिलता है उन्हें। So option number A deceit is the right option to this question. Next, which bird is mentioned in the poem? आपकी पोएम में कौन सी बर्ड, कौन से पक्षी के बारे में मेंशन किया गया है? ऑप्शंस देखते हैं। ए पैरेट यानी तोता, बी पिजन, सी क्रो यानी कौआ, या डी रेवन। ठीक है, पिजन यानी कबूतर। ओके, तो clearly option number D raven bird के बारे में मेंशन किया गया है। क्रो जैसी दिखती है ये और ब्लैक कलर की होती है, और ये जो बर्ड है इसको सिंबल ऑफ डेथ माना गया है, यानी कि ईवल, बर्बादी का सिंबल माना गया है। तो बताया गया है पोम में कि जो ह्यूमिलिटी का ट्री है जिसमें कैटरपिलर एंड फ्लाई जैसे इंसेक्ट्स सर्वाइव करते हैं, जिसमें मिस्ट्री के पत्ते क्रूअल्टी को ढककर रखा हुआ है, जिसमें फल डिसीट यानी फ्रॉड के आ रहे हैं, तो उसमें रहने वाले पक्षी कैसे होंगे? इसमें रहने वाले पक्षी भी नेगेटिव होंगे। क्यों? क्योंकि रेवन नाम की बर्ड को सिंबल ऑफ डेथ यानी एक नेगेटिव, एक ईविल बर्ड माना गया है, which means option number D is the right option to this question. Next, where was a tree actually growing? ये जो ट्री था ह्यूमिलिटी का, ये एक्चुअली कहाँ ग्रो हो रहा था, कहाँ पे धीरे धीरे बड़ा हो रहा था? तो जितने भी धरती के, समुद्र के जितने भी गॉड्स हैं, लास्ट में पोम में बताया गया कि ढूँढने को निकले कि आखिर ये पेड़ कौन से जंगल में, आखिर ये अनोखा पेड़ कहाँ पर है। लेकिन उनकी जो ये सर्च, उनकी जो ये खोज थी, वो सब वेन में यानी व्यर्थ की गई, बेकार की गई। क्यों? क्योंकि ये जो ट्री था ह्यूमिलिटी का, यानी जो नेगेटिविटी का ये जो पेड़ था, ये और कहीं नहीं, ये ह्यूमन ब्रेन, ये इंसानी दिमाग में ग्रो हो रहा था। क्योंकि इंसान ने अपने दिमाग में नेगेटिविटी की इतनी खिचड़ी बना ली है कि वो नेगेटिव इमोशंस अब इंक्रीज होते जा रहे हैं, मल्टीप्लाई होते जा रहे हैं। तो ऑप्शंस, इन द फॉरेस्ट, क्या ये पेड़ किसी जंगल में था? नहीं। इन द गार्डन, क्या किसी बगीचे में था? नहीं। इन द ह्यूमन ब्रेन, ये ऐसी इंसानी दिमाग में नेगेटिविटी बढ़ती जा रही थी। तो yes, option number C is the right option. D none of the above भी नहीं होगा। That means option C right option है, in the human brain. Next, which poem is written in contrast with the human abstract? अब जो आपकी poems by blake, जो पोएम नंबर 3 है, इसमें दो पार्ट्स ऑफ द पोएम है, एक फर्स्ट पार्ट है और सेकंड पार्ट है द ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट। तो जो ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट है, इसके कॉन्ट्रास्ट में यानी इसके ऑपोजिट में मिलती जुलती उल्टी बात बोलती हुई कौन सी एक और पोएम लिखी गई है विलियम ब्लेक द्वारा? सो ऑप्शंस है ए द गुड लाइफ, क्या poems by blake का first part of the poem the good life है? नहीं। द डिवाइन इमेज, यस, जो first part of the poem है द डिवाइन इमेज ही है और उसी को द ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट के कॉन्ट्रास्ट में यानी ऑपोजिशन में लिखा गया है। C the farewell, no. D the space heater, no, क्योंकि क्लियरली हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number B the divine image. The divine image poem में वर्च्यूज बताई गई हैं, यानी गुड हाई मॉरल स्टैंडर्ड्स बताए गए हैं, which is mercy, पीट, mercy, pity, peace and love. और जो सेकंड पार्ट है द ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट, उसमें ये बताया गया है कि ये जो वर्च्यूज़ हैं, जो अच्छी क्वालिटीज़ हैं, जो भगवान से मिलती हैं, ये कहीं ना कहीं इंसान अपने दिमाग में इससे नेगेटिव इमोशंस को निकालता है, ये इंसान के दिमाग के डाउनफॉल का रीज़न बन जाती है। तो फर्स्ट फॉर्म में इंट्रोडक्शन बताया गया है इन वर्च्यूज़ ऑफ डिलाइट का, और बताया गया है जिन लोगों के पास ये रहती हैं वर्च्यूज़ वो खुश रहते हैं। लेकिन सेम जो second part of the poem है उसमें उल्टी कंट्रास्टिंग बात कही गई है कि जिन लोगों के पास ये वर्च्यूज़ ऑफ डिलाइट होते हैं, ये वर्च्यूज़ ऑफ डिलाइट ही रीज़न बनते हैं नेगेटिव इमोशंस के और ह्यूमन बिहेवियर को डाउनफॉल में ले जाते हैं। यानी एनालिसिस किया गया है वर्च्यूज़ ऑफ डिलाइट का second part of the poem में। So option number B the divine image is the right option to this question.
So children, we come to the end of this session. I hope आपको सारे MCQs अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। Other than this, Magnet Brains ने E-books निकाली हुई है। If you want, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म लिंक गिवन है। Visit that form link and our team will get back to you. तब तक के लिए bye bye and take care.